बच्चों मेरी आवाज़ आ रही है क्या? चलिए, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ, आज से मैं क्लास थोड़ी लंबी लूँगा बच्चों, क्योंकि मैं काफ़ी दिनों तक गायब हो गया था, तो लगभग डेढ़ से दो घंटे लेके मैं dbms 4 से 5 दिन में ख़त्म करवा रहा हूँ। 4 दिन लगेंगे, ऐसे छोटा ही टॉपिक है dbms database मैनेजमेंट सिस्टम। अच्छा बच्चों, ये याद रखना कि dbms थ्योरी का क्वेश्चन है, पूरा थ्योरेटिकल टॉपिक है, लेकिन याद रखना इसमें भी आप इंटरेस्ट बना सकते हो और न्यूमेरिकल कर सकते हो। हाँ जी, कितने बच्चे आए अभी? केवल 3 बच्चे आए हैं। Srishti yes sir, Lavisa yes sir, Kriti yes sir. ठीक है, बच्चे कम जुड़े हैं, चलो कोई बात नहीं, सबको इन्फॉर्म कर दीजिए। आज की जो मेरी क्लास है बच्चों लगभग 2 घंटे की होगी और मैं dbms स्टार्ट करने जा रहा हूँ, डेढ़ दो घंटे जो भी है, 4 दिन का मेरा टारगेट है। dbms 4 दिन में मैं पूरा समझा दूंगा, फिर आप कोई भी क्वेश्चन करना, मेरे को नहीं लगता आपको कोई प्रॉब्लम आएगी। सी भी मैंने उस लेवल की करवा दी जहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप करते रहिए, थोड़ी प्रैक्टिस करते रहोगे तो आ जाएगा। ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी प्रॉब्लम हो बच्चों, तो अब तो कोचिंग खुल गई है, कोचिंग में भी आके बात कर सकते हो। दूसरी बात है कि आप इंडिया बिग से क्वेश्चन करो और फिर उसके अंदर नीचे जो है वो डिस्कशन नाम से एक रेडियो बटन होता है, उसके ऊपर क्लिक करके बहुत सारे स्टूडेंट के डिस्कशन देख सकते हो। सभी तैयारी आप कहाँ से करो? इंडिया बिग से, क्योंकि उससे अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं है कंप्यूटर लैंग्वेज से रिलेटेड या कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड। ठीक है, सी की अगर आप तैयारी कर रहे हो तो इंडिया बिक्स के क्वेश्चन कीजिए। अगर वहाँ कोई डाउट होता है तो वहाँ पर एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, अगर एक्सप्लेनेशन नहीं मिलता है तो वहाँ बहुत सारे बच्चों के व्यूज होते हैं, उनको देखा करो। इंटेलिजेंट बनने के बहुत सारे तरीके हैं, एक टीचर के ऊपर डिपेंडेंट रह के आप इंटेलिजेंट नहीं बन सकते। आपकी प्रैक्टिस बहुत ज़बरदस्त होनी चाहिए। फिर भी अगर आपके नहीं समझ में आए कोई चीज़ तो आप मेरे से पूछ सकते हो। एस एस सी 4 या 5 दिन की है, मैंने 15 दिन तक आपकी क्लास ली है और अधिक से अधिक चीज़ समझाने की कोशिश की है। अब आप थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, कहाँ से करना है? इंडिया बिग से जाके सी, सी के कंप्लीट टॉपिक। आप मान लीजिए फाइल सिस्टम अपने कोर्स में है ही नहीं तो फाइल सिस्टम मत करो, जो आपके कोर्स में केवल वही करो। सर वो आंसर सीट भेज देंगे, वो भी भेज देंगे। बाकी इंडिया बिक्स से मैंने क्वेश्चन उठाए, इंडिया बिक्स पे देख लेना, सब मिल जाएंगे आपको। हाँ जी, करते हैं स्टार्ट। कुछ बच्चे कम आए हैं शायद आज। चलिए सर पानी की बोतल दे देना। देखो बच्चों dbms क्या होता है?
सबसे फर्स्ट पॉइंट तो यही है कि dbms होता क्या है बच्चों, तो सुनो। dbms की फुल फॉर्म होती है database मैनेजमेंट सिस्टम। इस पूरी दुनिया में दो तरीके के सिस्टम होता है, एक फाइल सिस्टम होता है और एक database मैनेजमेंट सिस्टम होता है। आज मैं आपको क्या-क्या पढ़ा रहा हूँ, तो आज मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ dbms क्या होता है, स्कीमा क्या होता है, एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, टपल्स क्या होता है, कैंडिडेट की क्या होती है, प्राइमरी की क्या होती है, फॉरेन की क्या होती है और ये किस तरीके से वर्किंग करते हैं। क्लियर? इनमें डिलीट, अपडेशन ये क्या होते हैं, ये सारा का सारा टॉपिक आज मैं ले रहा हूँ, तो समझना, काफ़ी बड़ी क्लास है, अच्छी तरीके से समझना। तो देखो बच्चों, हर चीज़ को बिल्कुल क्लियर कर लेना, बहुत सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर लिखी है ताकि आपकी पीडीएफ बन जाए, बाकी मैं आपको समझा रहा हूँ। हाँ जी, करें स्टार्ट। देखो सबसे पहला पॉइंट ये है, dbms क्या होता है, database मैनेजमेंट सिस्टम होता है। database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, तो याद रखना इसके दो पार्ट होते हैं, एक डीबी होता है, एक एमएस होता है। डीबी का मतलब आपका होता है क्रिएट टेबल, यानी फिजिकल लेवल के ऊपर आपको क्रिएट करना है, किसको, टेबल को क्रिएट करना है। कॉमन सी बात है, हार्ड डिस्क के अंदर आपने कोई टेबल बनाई होगी, क्लियर, तो वो जो टेबल बनाई जाती है उसको database कहते हैं अपन। और एक होता है मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, जो क्या होता है उस टेबल को डिलीट, अपडेट या फिर जो भी है उसको अपडेशन करता है, उसको डिलीट करता है, उसको एसेसिंग करता है। तो ये जो सारा काम करता है उसका नाम होता है मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर। तो याद रखना dbms दो चीज़ों से मिलकर बना है, dbms दो चीज़ों से मिलकर बना है, एक क्या है बच्चों डीबी और एक क्या होता है एमएस। डीबी का मतलब होता है एक टेबल होती है, database होता है। क्लियर बच्चों? database मतलब यहाँ आपका ओरिजिनल डेटा होता है। जैसे मान लीजिए मैं कहता हूँ रोल नंबर स्टूडेंट की बात करूँ, अगर मैं अगर मैं स्टूडेंट की बात करता हूँ तो याद रखना यहाँ पर ले लिया मैंने जैसे रोल नंबर, यहाँ पर क्या लिया बच्चों मैंने रोल नंबर, यहाँ पर क्या लिया मैंने आ, कोर्स, कोर्स ले लिया और यहाँ पर क्या ले ली फीस। तो बच्चों यहाँ पर जो डेटा भरा जा रहा है ये जैसे वन टू, ठीक है, कोर्स है, कोर्स आपका ये है हिंदी और ये इंग्लिश है और इसकी फीस चलिए यहाँ पर लिखा मैंने पंद्रह सौ रुपये, यहाँ पर सोलह सौ रुपये। क्लियर? तो बच्चों ये जो है इसको बोलते हैं अपन database. धीरे धीरे समझ में आएगा, थ्योरेटिकल है, लेकिन वाकई आपको ऐसा लगेगा कि आपने इस तरीके का dbms नहीं पढ़ा। थोड़ा सा पेशेंस रखना, अपने आप सब समझ में आ जाएगा। तो बच्चों ये डीबी है, डीबी का मतलब टेबल होता है। क्लियर? database, database, database मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। इसी को अपन टेबल भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? टेबल कहते हैं। इसी को अपन रिलेशन कहते हैं। क्लियर? मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। टेबल है, रिलेशन है, डीबी है, ये चीज़ है।
अब होता है बच्चों एक सॉफ्टवेयर होता है, मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर होता है, क्लियर। एमएस क्या होता है, एक सॉफ्टवेयर होता है, याद रखिए। ये क्या करता है, मान लीजिए आपको यहाँ पर कुछ और चीज़ डालनी है तो इसको अपडेट करता है, क्लियर, डिलीट करने का काम करता है, इसको मॉडिफाई करता है, इसको पूरा टेबल को ही डिलीट कर देता है। उसका क्या है बच्चों, सॉफ्टवेयर होता है, इसको अपन क्या कहते हैं, मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर। और दोनों को अगर मिला दे अपन, दोनों पार्ट को अगर अपन मिला दे तो वो पूरा क्या कहलाता है बच्चों, dbms. मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। Database मैनेजमेंट सिस्टम। मान लीजिए एक छोटा सा एग्जांपल दे रहा हूँ, आपका रिजल्ट आया, आप रिजल्ट जाके देखते हो तो बच्चों आप क्या करते हो, रोल नंबर डालते हो। क्या डालते हो, रोल नंबर। तो रोल नंबर जैसे ही आप डालते हो तो रोल नंबर डालने के बाद आपका आंसर आ जाता है कि ठीक है आपके इतने मार्क्स आए, इतने परसेंटेज बने, क्लियर। ये कैसे पता चल गया, क्यों? क्योंकि जो यूनिवर्सिटी है उसके बैकएंड के ऊपर एक टेबल बनी हुई है, उसकी हार्ड डिस्क में एक टेबल है। टेबल बच्चों ओरिजिनल टेबल की तरह नहीं होती है, ये फाइल की तरह होती है। अब एक क्वेश्चन निकल के आया, फाइल क्या होती है, तो मैं आपको पूरा समझाऊंगा। एक सिस्टम निकल के आया, डीबी क्या होता है और फाइल क्या होता है, इन दोनों को मैं आपको समझाऊंगा। याद रखना, आपकी कोई हार्ड डिस्क है, ये हार्ड डिस्क है बच्चों, क्लियर। ये क्या है, हार्ड डिस्क। इस हार्ड डिस्क में कोई भी डेटा टेबल के रूप में नहीं होता है, याद रखना। टेबल होती ही नहीं है, होता तो फाइल की तरह ही है, क्लियर बच्चों। लेकिन ये जो फाइल का डेटा है, यार ये क्वेश्चन आ चुका है कि हार्ड डिस्क में डेटा किस फॉर्मेट में सेव होते हैं, तो याद रखना हार्ड डिस्क में डेटा फाइल के फॉर्मेट में सेव होते हैं। लेकिन बच्चों इस फाइल के जो डेटा है, फाइल क्या होती है, अब ये भी क्वेश्चन उठ के आया तो समझो, आपने सी का प्रोग्राम बनाया तो वो क्या चीज़ है, फाइल है। सी का प्रोग्राम जब आप बनाते हो तो वो क्या चीज़ है, पूरी फाइल है। सी प्लस प्लस का बनाया होगा, जावा का बनाया होगा, वीबी का बनाया होगा, तो जो भी ये चीज़ प्रोग्राम बनाते हो इसमें दो चीज़ होती है, एक तो डेटा होता है, डेटा जैसे इंटीजर ए टेन, तो ये क्या है बच्चों, डेटा। और एक होता है उसको मैनेजमेंट करने वाले सॉफ्टवेयर, जैसे प्रिंट एफ, प्रिंट एफ अरविंद, तो प्रिंट एफ अरविंद क्या है, वो सॉफ्टवेयर, यानी आप वो कोडिंग कर रहे हो, किसकी कोडिंग कर रहे हो, सॉफ्टवेयर की कोडिंग कर रहे हो। तो फाइल सिस्टम के अंदर डेटा और डेटा का सॉफ्टवेयर दोनों एक साथ ही होता है। मान लीजिए आपने सी में प्रोग्राम बनाया तो सी की एक फाइल बनाई आपने, क्लियर, और उस फाइल का नाम है अरविंद डॉट सी, क्लियर बच्चों। जावा में बनाई तो जावा क्लियर डॉट जावा लगा देते हो, अरविंद डॉट जावा लगा देते हो। वीबी में बनाई तो अरविंद डॉट वीबी बना देते हो। उसके अंदर डेटा भी है और उसके अंदर सॉफ्टवेयर भी है। डेटा और प्रोग्राम दोनों एक साथ होते हैं, किसके अंदर, फाइल के अंदर। फाइल के अंदर डेटा, डेटा प्लस क्या बच्चों, प्रोग्राम, ये दोनों एक साथ होते हैं। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। लेकिन dbms ऐसा नहीं है। dbms और फाइल सिस्टम में क्या अंतर है तो ये भी समझ लीजिए।
देखो बच्चों, एक लिया मैंने dbms और एक dbms और एक लिया मैंने फाइल सिस्टम। इन या फिर एक, एक काम करो, सिस्टम दो तरीके के होते हैं, समझना। सिस्टम कितना तरीके के होते हैं? दो। एक कौन सा सिस्टम होता है, एक dbms होता है, और एक कौन सा सिस्टम होता है, तो एक फाइल सिस्टम होता है। बस मेरे को सुनते जाना अच्छे तरीके से। अच्छा, सी का प्रोग्राम बनाया, किसमें आएगा? फाइल सिस्टम के अंदर आएगा। जावा बनाया, वीबी का प्रोग्राम बनाया, वो सब किसके अंदर आएगा? फाइल सिस्टम के अंदर आएगा। आपका जो डेटा स्टोर होता है वो किस सिस्टम में होता है बच्चों? फाइल सिस्टम में होता है। मान लीजिए आपने एक मूवी लोड की, किसके अंदर? कंप्यूटर के अंदर। तो कंप्यूटर के अंदर आपने मूवी लोड की, तो आप सबको पता है, आपको पाथ पता होना चाहिए कि मान लो डी ड्राइव के अंदर है वो मूवी, तो पहले आप डी ड्राइव के अंदर जाओगे, फिर उस मूवी को एसेस करोगे। कहने का मतलब फाइल सिस्टम के अंदर आपको पाथ पता है कि आपका डेटा कहाँ है, तभी आप उसको यूज कर सकते हो। आपका ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, तो पूरा फाइल सिस्टम है। क्लियर है बच्चों? फाइल मतलब एक तरीके से अपन प्रोग्राम बोल सकते हैं कि जिनके अंदर प्रोग्रामिंग की हुई है और वहां तक आपको पहुंचना होता है, तो वो क्या कहलाता है? File system. क्लियर? यहाँ तक समझ में आ गया होगा। फाइल सिस्टम क्या है, तो कॉमन सी बात है, फाइल सिस्टम के अंदर दोनों चीज़ एक साथ होती है, डेटा भी होते हैं और प्लस प्रोग्राम भी होते हैं। डेटा और प्रोग्राम दोनों मिक्स होते हैं, वो क्या कहलाता है? File system. DBMS में क्या होता है? डेटा बिल्कुल अलग होता है, डेटा अलग होता है और प्रोग्राम अलग होता है। क्लियर बच्चों? सॉफ्टवेयर अलग होता है, सॉफ्टवेयर मतलब प्रोग्राम। मेरे हिसाब से अंत तक क्लियर हो गया होगा। एक तो आपका डेटा होता है और एक आपका प्रोग्राम, और दोनों अलग अलग होते हैं, ये अलग होता है, ये अलग होता है। इसको क्या कहते हैं? डीबी, और इसको क्या कहते हैं? एमएस। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। database अलग है और एमएस अलग है। देखिए मैं आपको एक सिंपल सा कंसेप्ट बता रहा हूँ। मान लो आप फ्लिपकार्ट से कोई चीज़ खरीदना चाहते हो, तो फ्लिपकार्ट ने पहले से ही हार्ड डिस्क के अंदर डेटा की एंट्री कर रखी है। डेटा की एंट्री कैसे कर रखी है? तो टेबल, टेबुलर फॉर्मेट तो अपन को दिखता है, लेकिन बच्चों टेबल वहां पर नहीं बनी होती, हार्ड डिस्क में कोई टेबल नहीं होती, हार्ड डिस्क तो एक मेमोरी होती है। तो वहां पर फाइल के रूप में डेटा स्टोर रहता है, किसके अंदर? फ्लिपकार्ट के सर्वर के ऊपर। मान लीजिए कोई भी चीज़ मेरे को देखना है तो मैं वहां पर जाऊंगा और जब उस चीज़ को देखूंगा तो अपन को टेबल फॉर्मेट में दिखाई देती है। क्लियर बच्चों? अब वो टेबल फॉर्मेट क्या होता है, मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर क्या होता है, ये सब चीज़ मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इतना क्लियर कर लीजिए कि फाइल सिस्टम में डेटा और प्रोग्राम एक साथ होता है। क्लियर? इसका मैं एक एग्जांपल और देता हूं ताकि और क्लियरिटी आ जाए। मैं फिर क्लियर कर देता हूं, ये कोई लैंग्वेज नहीं है, मैं थोड़ी स्पीड से ले रहा हूं, इसलिए ले रहा हूं क्योंकि इसमें समझाने का ज़्यादा कुछ नहीं है। आप केवल एक एक एग्जाम्पल को दिमाग में रखो, दुनिया का कोई भी क्वेश्चन आप कर सकते हो। आज से पहले dbms से पहले फाइल सिस्टम ही चलता था। तो क्या होता था, एक मान लीजिए रेलवे के अंदर पंद्रह हज़ार एम्प्लॉई है, पंद्रह लाख एम्प्लॉई है, तो पंद्रह लाख एम्प्लॉई के लिए प्रत्येक एम्प्लॉई के लिए एक प्रोग्राम बनता था और उस प्रोग्राम के अंदर उसकी सैलरी भी होती थी, उसका नेम भी होता था, उसका एड्रेस भी होता था, उस प्रोग्राम के अंदर होता था। मान लो प्रोग्राम सी में बना तो हर एक एम्प्लॉय का प्रोग्राम बना और ऐसे लगा के पंद्रह लाख प्रोग्राम बन गए।
अब कॉमन सी बात है, वो एम्प्लॉय रिटायर हो गया तो आप सबको पता है जैसे ही वो एम्प्लॉय रिटायर होगा तो आप बताइए, या फिर एक काम करो उस एम्प्लॉय की सैलरी बदल दो। जैसे ही आप सैलरी बदलते हो तो आप सबको पता है प्रोग्राम में भी चेंज करना पड़ेगा। फाइल सिस्टम की प्रॉब्लम यही थी कि जब आप डेटा बदलते हो तो आपके प्रोग्राम में भी चेंज करना पड़ेगा। या फिर आपका ट्रांसफ़र हो गया बच्चों, तो ट्रांसफ़र की जगह जब आप डेटा बदलते हो तो आपके प्रोग्राम में भी चेंज करना पड़ेगा। तो फाइल सिस्टम में जब डेटा बदलता है तो उसके प्रोग्राम में भी चेंज करना पड़ता है। लेकिन टेबुलर फॉर्मेट में टेबल अलग चीज़ है और एमएस अलग चीज़ है। टेबल में अगर कोई चेंज करते हो तो एमएस को कोई मतलब नहीं है, और एमएस में कोई चेंज करते हो तो टेबल को कोई मतलब नहीं है। क्लियर? इसको बोलते हैं इंडिपेंडेंस। क्या बोलते हैं? इंडिपेंडेंस। मैं आपको एक एक चीज़ समझाऊंगा, लेकिन पहले आपके दिमाग में आ जानी चाहिए। टेब dbms ज़्यादा बेस्ट है, क्यों? क्योंकि टेबल अलग है और सॉफ्टवेयर अलग है। टेबल यहाँ पर है और सॉफ्टवेयर यहाँ पर है। सॉफ्टवेयर में चेंज करते हो तो टेबल में चेंज करने की जरूरत नहीं है। पंद्रह लाख एम्प्लॉय रेलवे के है, आईआरसीटीसी के अंदर पंद्रह लाख एम्प्लॉय है, तो पंद्रह लाख एम्प्लॉय का डेटा आपकी टेबल के अंदर है और उसको एसेस करने वाला, अपडेट करने वाला, डिलीट करने वाला सॉफ्टवेयर यहाँ पर है। मान लो एक नया एम्प्लॉय आया, नया एम्प्लॉय आया तो टेबल में जुड़ जाएगा, एमएस में चेंज करने की जरूरत नहीं है। मान लीजिए एमएस में एक चीज़ हटा रहे हैं कि आप टेबल में से डिलीट नहीं कर सकते, तो यहाँ से हटा दीजिए, टेबल में चेंज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। क्लियर बच्चों? क्योंकि टेबल में आपको चेंज करने की जरूरत ही नहीं है, आप यहीं पर चेंज कर दो कि मेरे को टेबल को शो नहीं करना है। क्लियर? ये सब स्कीमा से चलते हैं, क्या होते हैं स्कीमा, ये ये सब मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन अब तक का जो कंसेप्ट है वो समझ में आ जाना चाहिए कि database मैनेजमेंट सिस्टम क्या होता है, फाइल सिस्टम क्या होता है। क्लियर बच्चों? वापस सुन लो, DBMS database management system. File system पहले चलता था, आजकल फाइल सिस्टम को यूज कम करते हैं। हार्ड डिस्क में डेटा फाइल के रूप में ही सेव होता है, dbms हो चाहे फाइल सिस्टम हो। लेकिन अपन को जो दिखता है dbms में टेबुलर फॉर्मेट में दिखता है और फाइल सिस्टम के अंदर वो एज ए प्रोग्रामिंग दिखता है। आप बताइए, आज 99% काम किसमें हो रहा है? database मैनेजमेंट सिस्टम में हो रहा है, फाइल सिस्टम में कम हो रहा है। database मैनेजमेंट सिस्टम में क्यों हो रहा है? जैसे आप अमेजन ले लीजिए तो उसने अपने पूरे जितने भी डेटा है उनका एक सिस्टम बना रखा है। यूनिवर्सिटी ले लीजिए, सभी स्टूडेंट की एक टेबल बना रखी है। क्लियर? और कुछ ले लीजिए, लाइब्रेरी ले लीजिए, जितनी भी बुक्स उनकी सबकी टेबल बना रखी है। क्लियर? कौन सी बुक है, कहाँ से आई है, ऑथर कौन है, तो सबकी टेबल बना रखी है। तो ये एसेसिंग पावर इसकी बढ़ जाती है, सिक्योरिटी पावर इसकी बढ़ जाती है, फाइल सिस्टम की सिक्योरिटी कम होती है। ऑपरेटिंग सिस्टम कैसा है? तो याद रखना ऑपरेटिंग सिस्टम फाइल सिस्टम होता है। आप मान लो डी ड्राइव के अंदर कोई मूवी लोड कर रहे हो तो ये क्या हो गया? फाइल सिस्टम हो गया। क्लियर? आप कंप्यूटर पे जो काम कर रहे हो वो सारा का सारा क्या है बच्चों? फाइल सिस्टम है। समझ में आ गया होगा। तो dbms किस तरीके से काम करता है ये सब कुछ मैं आपको समझाऊंगा। अब तक मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा कि dbms बेस्ट है किससे? फाइल सिस्टम से। क्यों बेस्ट है वो लेते हैं अपन। हाँ जी, अभी तक मैंने जो बोला पंद्रह मिनट में, उसमें कोई डाउट हो तो बोलिए।
आपका विचार बना रहा हूँ कि आपको किस तरीके से सोचना। हाँ जी बच्चों, कोई भी डाउट हो अभी तक कि पहले कौन आया, फाइल सिस्टम आया, बाद में कौन आया, database मैनेजमेंट सिस्टम आया। database में क्या होता है, डीबी अलग होता है और सॉफ्टवेयर अलग होता है। डीबी में आप डायरेक्ट चेंज कर दो, एमएस में चेंज करने की जरूरत नहीं है। एमएस में चेंज कर दो, डीबी में चेंज करने की जरूरत नहीं है। फाइल सिस्टम में तो अगर आप डेटा बदलोगे तो प्रोग्राम में भी चेंज करना पड़ेगा। पंद्रह लाख अगर एम्प्लॉय है आईआरसीटीसी के, तो पंद्रह लाख एम्प्लॉय का फाइल सिस्टम अगर तैयार करते हो तो बच्चों अगर किसी एक में भी चेंज हुआ, एक डेटा में भी चेंज हुआ किसी एम्प्लॉय का, तो उसका पूरा का पूरा प्रोग्राम ही बदल जाता है बच्चों। तो याद रखिए वो कॉम्प्लेक्स ज़्यादा हो जाता है। क्लियर? हाँ जी, अब मैं आपको कुछ चीज़ बता रहा हूँ जिनके ऊपर से क्वेश्चन आते हैं। पहले मैं आपका कंसेप्ट क्लियर कर रहा हूँ, उसके साथ साथ मैं छोटी छोटी बातें आपको बताता जा रहा हूँ। क्लियर? देखो एक क्वेश्चन आया हुआ है, रिलेशन किसको कहते हैं। ये क्वेश्चन आया हुआ है, रिलेशन किसको कहते हैं, टेबल को। देखिए मान लीजिए ये एक बार समझना, ये कि टेबल होती है database के अंदर, और इस database के अंदर जो टेबल होती है तो यहाँ पर बच्चों जैसे मैंने लिखा student name, student roll number, यहाँ पर लिखा मैंने स्टूडेंट नेम, स्टूडेंट नेम, और यहाँ पर लिखा मैंने कोर्स। क्लियर बच्चों? अच्छा ये जो चीज़ है ना बच्चों, इस तरीके से ये अपनी टेबल बनी। ये जो टेबल है खाली टेबल, इसको बोलते हैं स्कीमा। क्या बोलते हैं? स्कीमा। स्कीमा ढांचा, ढांचा, स्कीमा ढांचा। अब बच्चों ये जो चीज होती है ये कहलाते हैं अपने एट्रीब्यूट्स। क्या कहलाते हैं? एट्रीब्यूट्स। एट्रीब्यूट्स मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा कि इस टेबल में किस किस की इंफॉर्मेशन है, वो सब क्या कहलाता है आपके एट्रीब्यूट्स। ये सब बच्चों क्या कहलाएंगे? एट्रीब्यूट्स। ये सब क्या कहलाएंगे? Attributes, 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 attributes. Clear? ये पूरी टेबल है, अभी ये बिल्कुल खाली है, इसको बोलते हैं अपन स्कीमा। क्या बोलते हैं? स्कीमा। क्या? ढांचा। क्लियर बच्चों? ये स्कीमा हो गया, ये एट्रीब्यूट्स हो गया। अब मैं इसमें कोई इंफॉर्मेशन डाल रहा हूँ। क्लियर बच्चों? स्टूडेंट रोल नंबर एक, स्टूडेंट का नाम क्या है? अरविंद, और इसका कोर्स क्या है? कंप्यूटर। क्लियर बच्चों? तो इसको बोलते हैं अपन टपल। क्या बोलते हैं? टपल। क्या बोलेंगे बच्चों? टपल। टपल बोलिए चाहे रो, रो बोलिए, अच्छा एट्रीब्यूट्स बोलिए चाहे कॉलम बोलिए, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। अच्छा एक टपल में कितने एट्रीब्यूट्स हैं? एक टपल में तीन एट्रीब्यूट्स हैं। ये मैं इंफॉर्मेशन डाल रहा हूँ। अच्छा सेकंड इंफॉर्मेशन और डाली मैंने टू, यहाँ पर डाला मैंने अंबिका, और इसका कोर्स है साइंस। क्लियर बच्चों? तो ये जो एंट्री कर रहा हूँ इनको कहते हैं टपल्स, इनको कहते हैं एट्रीब्यूट्स। क्लियर? अच्छा स्टूडेंट रोल नंबर क्या है आपका? एट्रीब्यूट्स है। स्टूडेंट नेम क्या है आपका? एट्रीब्यूट्स है। कोर्स भी आपका क्या है? एट्रीब्यूट्स है। ये जो बंदा आया इसकी इंफॉर्मेशन आपका क्या कहलाती है? टपल। टपल और रो बोलिए, और इसको बोलते हैं अपन टेबल। पूरे को क्या कहते हैं? टेबल। टेबल बोल दीजिए चाहे रिलेशन बोल दीजिए, टेबल या रिलेशन मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर मिल गया, रिलेशन किसको कहते हैं? टेबल को। फर्स्ट क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो तो बोलिए।
हाँ जी बच्चों, फर्स्ट क्वेश्चन में कोई दिक्कत हो तो बोलिए। रिलेशन के अंदर क्या चीज़ होती है? एट्रीब्यूट्स और टपल्स होते हैं। एट्रीब्यूट्स किसको कहते हैं? कॉलम को। और टपल्स किसको कहते हैं? रो को। हाँ, स्टूडेंट की जो इन्फॉर्मेशन है उनको क्या कहते हैं अपन? स्टूडेंट की इन्फॉर्मेशन को टपल्स कहते हैं और इनको अपन एट्रीब्यूट्स कहते हैं। कॉलम को एट्रीब्यूट्स कहते हैं। नाम पता होना चाहिए। कोई इजी पेपर बनेगा तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। फर्स्ट क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम हो तो बोलिए। कल आपसे ये पूछ ले what is the meaning of table in database. Table मतलब रिलेशन। अब किसका रिलेशन ये भी पूछ सकता है, रिलेटेड डेटा का। रिलेटेड डेटा एक बार बताइए इस टेबल का क्या नाम है? इस टेबल का नाम है, इस टेबल का नाम है स्टूडेंट। क्या नाम है? स्टूडेंट। तो आप बताइए स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, student roll number, student name, student का कोर्स। क्लियर बच्चों? अगर मैं मान लो एक चीज और डाल देता हूँ, एक चीज और डाल दिया, क्या डाल दिया कि ऐसे डाल दिया मैंने कोई भी चीज, क्या कि इसके अंदर कोई ऐसी चीज डाल दीजिए जो इससे रिलेटेड लगे ही नहीं आपको। जैसे आ, ये डाल दिया मैंने पार्टी। क्लियर बच्चों कि इन्होंने पार्टी कब की? बच्चों तो ये कोई मतलब ही नहीं, मीनिंगलेस है। तो इसका मतलब ये हो गया कि collection of, collection of related data is called database. याद रखना ये जो टेबल है इसी को अपन डीबी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? डीबी कहते हैं, database कहते हैं, टेबल कहते हैं, रिलेशन कहते हैं। और इसकी सिंपल सी डेफिनेशन है, कई बार एग्जाम में आ चुका है। database किसको कहते हैं? database के लिए क्या जरूरी है? database टेबल को कहते हैं, database रिलेशन को कहते हैं। रिलेशन में एट्रीब्यूट्स होते हैं। क्लियर? एट्रीब्यूट्स क्या बताते हैं? कोई भी बंदा है जो रिलेशन है उसकी क्वालिटी बताते हैं कि उसकी क्या क्या इंफॉर्मेशन रखते हैं, उसको अपन कहते हैं database. क्लियर बच्चों? तो याद रखना रिलेशन, टेबल, database एक ही चीज के नाम है। याद रखना कोई भी database है, कोई भी रिलेशन है, कोई भी टेबल है, तो वो क्या रखती है? वो रिलेटेड डेटा का ग्रुप रखती है। रिलेटेड डेटा का ग्रुप याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Collection of related data, collection of related data, ये याद रखना, ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। एट्रीब्यूट्स क्या होता है, कॉलम क्या होता है, टपल्स क्या होते हैं, टेबल क्या होती है, रिलेशन क्या होता है, database क्या होता है, टेबल का नाम क्या होता है। और अगर रिलेटेड डेटा नहीं है, क्या वर्ड बोला मैंने, रिलेटेड डेटा नहीं है, रिलेटेड डेटा नहीं है, अगर कलेक्शन ऑफ रिलेटेड डेटा नहीं है तो उसको database नहीं कहेंगे, उसको database नहीं कहेंगे। क्लियर समझ में आ गया होगा। अब तक दोनों क्वेश्चन मैंने क्लियर किए, दोनों में कोई डाउट हो तो बताइए। हाँ जी, बोलते जाओ फटाफट फटाफट। पूरा dbms 4 दिन का है, 4 दिन में सारी प्रोग्रामिंग कर देंगे अपन dbms की।
लेकिन आपके कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि डीबी क्या होता है, एमएस क्या होता है। डीबी मतलब टेबल, टेबल मतलब रिलेशन, रिलेशन, टेबल, डीबी, ये सब एक ही है। डीबी में क्या होते हैं, डीबी में एट्रीब्यूट्स होते हैं, group of similar types of attributes is called database. Clear? या सिमिलर टाइप्स ऑफ डेटा का ग्रुप क्या कहलाता है, database. क्लियर बच्चों? कोई ऑब्जेक्शन हो तो बोलिए। लविशा सिसोदिया क्लियर है, सृष्टि फिल्म का क्लियर है, भव्या शर्मा कह रही है सर क्लियर है, ठीक है। सभी को कमेंट करना है, सभी को। अजय सोनी क्लियर है, ठीक है। ये सी की तरह नहीं है, बहुत आसान है, बस सुनते जाओ, अच्छी तरीके से सुनते जाओ। क्लियर? नेक्स्ट। और जिसने सी नहीं पढ़ी देखते रहो, क्योंकि दो आपके कितने कंप्यूटर का कितना कोर्स है आपके, तो छह बुक है आपके कोर्स में, कितनी बुक है? छह। छह में से दो कंप्लीट करवा चुका हूँ, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन है, कंप्यूटर फंडामेंटल और सी, और तीसरी बुक आपकी चल रही है, ठीक है। हाँ जी चलिए, इसमें कोई डाउट हो तो बोलिए, ठीक है। नेक्स्ट चलो बच्चों, अब जो मैं कंसेप्ट समझा रहा हूँ इस, इस स्लाइड को देखना, इसके ऊपर से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, इसको समझना आप। database सिस्टम क्या होता है, तो database सिस्टम मैंने आपको अभी तक क्लियर कर दिया, उसको समझना, दिमाग में रखना। database टेबल बन चुकी है, टेबल हार्ड डिस्क में, अब उस टेबल में से डेटा को निकालना है, उसके लिए आपको सॉफ्टवेयर चाहिए, उसका, उसको बोलते हैं एमएस। डीबी और एमएस दोनों मिलकर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराते हैं, या इंफॉर्मेशन को अपडेट करते हैं, या डिलीट करते हैं, या रिट्राइव करते हैं, या मॉडिफाई करते हैं। क्लियर? तो दोनों को मिलाकर अपना क्या बनता है, database. Database management system, DB मतलब टेबल, फिजिकल टेबल, एमएस मतलब कंसेप्चुअल। कंसेप्चुअल क्यों बोलते हैं? क्योंकि कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट है, जो प्रोग्राम होते हैं उनको कंसेप्ट बोलते हैं, जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनको कंसेप्ट बोलते हैं। डीबी मतलब फिजिकल और एमएस मतलब कंसेप्चुअल। एमएस मतलब कंसेप्चुअल, क्योंकि एमएस क्या होते हैं, प्रोग्राम होते हैं, प्रोग्राम होते हैं, प्रोग्राम होते हैं। तो dbms क्या होता है, dbms एक पूरा का पूरा लॉजिक हो गया बच्चों, dbms पूरा का पूरा लॉजिक हो गया। क्लियर बच्चों, यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब थोड़ा सा अपना आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट है database सिस्टम। database सिस्टम में दो चीज आपके दिमाग में रखना, कोई डाउट हो तो बोलिए अभी तक, नहीं तो फिर मैं आगे बढ़ रहा हूँ। बच्चों जो स्लाइड आपके सामने है, इसमें से दो, चार से पांच क्वेश्चन आपके बनते हैं। चार से पांच क्वेश्चन को मैं पूरा क्लियर कर रहा हूँ। वो चार से पांच क्वेश्चन क्या है, ये स्लाइड मैंने इसलिए बनाई है बच्चों ताकि आपका टाइम वेस्ट नहीं हो। मैं लिखूं और आपका टाइम वेस्ट हो जाए वो नहीं चाहता मैं। अगर मैं इसको लिखता तो बहुत टाइम लग जाता बच्चों, और आपके दिमाग में भी आ, ये एज इट इज आपको पीडीएफ मिल जाएगी, बिल्कुल एज इट इज पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है।
हाँ जी बच्चों, चले फिर आगे। देखो <clears throat> एक तो याद रखना database के अंदर डीबी और एक पूरा dbms, दो चीजों को मैं बांट रहा हूँ, डीबी अलग और dbms अलग। <clears throat> डीबी दो तरीके का होता है, एक तो स्ट्रक्चर्ड और एक होता है अनस्ट्रक्चर्ड। स्ट्रक्चर में क्या होता है, जैसे यूनिवर्सिटी का डेटा है तो आप सबको पता है वहां पर एक टेबल बनी होगी और उस टेबल में पूरे स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन होगी। स्टूडेंट का जैसे रोल नंबर, रोल नंबर डाला, रोल नंबर तो one two three four five six seven eight nine से लगा के वन थाउजेंड तक यूनिवर्सिटी में एक हज़ार स्टूडेंट है, सबका रोल नंबर, सबका नेम, सबका एड्रेस, सबकी फीस, सबके मोबाइल नंबर, सबके आधार कार्ड, सबका पैन कार्ड, सबका कोर्स आईडी, सबका ब्लॉक, आ, <clears throat> ये सारी इंफॉर्मेशन डाल दी। इसको बोलते हैं बच्चों अपन structure DBMS, structure DBMS, structure DBMS. Structure DB का मतलब यह हो गया कि आपकी एक टेबल है, उस टेबल के अंदर सारी इंफॉर्मेशन है, मतलब सभी जो लोग हैं उनकी इंफॉर्मेशन आपको एक टेबल के अंदर मिल जाएगी। इसको बोलते हैं अपन स्ट्रक्चर, टेबल फॉर्मेट में स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर dbms पहले बहुत यूज होता था, आजकल बहुत कम यूज होता है। हाँ, अपने कोर्स में केवल स्ट्रक्चर dbms ही है। क्लियर? स्ट्रक्चर का मतलब समझ में आ गया होगा। स्ट्रक्चर है, कोई ना कोई फॉर्मेट है, उस फॉर्मेट में आप डेटा डाल दो और उसको एक्सेस कर दो, उसको अपडेट कर दो, उसको डिलीट कर दो, इतना ही मतलब है स्ट्रक्चर का। स्ट्रक्चर, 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 कोई फिक्स, कोई फिक्स स्ट्रक्चर। लेकिन बच्चों एक होता है अनस्ट्रक्चर, जैसे वेब पेज। वेब पेज के अंदर आपने देखा होगा कुछ भी डाल देता है, वीडियो डाल देता है, ऑडियो डाल देता है, एड्रेस डाल देता है, फोन नंबर डाल देता है, जो मन में आए वो डाल देता है, वो कहलाता है अनस्ट्रक्चर्ड। आजकल बच्चों नाइनटी, नाइन्टी परसेंट काम अनस्ट्रक्चर्ड database के ऊपर ही हो रहा है, लेकिन अपने कोर्स में अनस्ट्रक्चर्ड database सही नहीं, अपन बाद में जाके इसको पढ़ेंगे। याद रखना अभी तक पढ़ाया भी नहीं जाता, पूरे इंडिया में अनस्ट्रक्चर्ड database पढ़ाया भी नहीं जाता, क्योंकि नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, वो अपन पढ़ते रहेंगे। लेकिन याद रखना अधिकतर काम अपने किसमें होता है, अनस्ट्रक्चर्ड। स्ट्रक्चर्ड database कम आता है। अगर टेबुलर फॉर्मेट में जमाया जा रहा है डेटा को तो उसको कहते हैं स्ट्रक्चर, और किस रैंडमली किसी भी फॉर्मेट में अगर जमाया जा रहा है तो उसको क्या कहते हैं, अनस्ट्रक्चर्ड। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। टेबल दो तरीके की बनती है, एक तो टेबल बनती है और एक टेबल नहीं बनती है। एक तो टेबल बनती है और एक टेबल नहीं बनती है। एक टेबल का फॉर्मेट होता है, एक में टेबल का फॉर्मेट नहीं होता। जिसमें टेबुलर फॉर्मेट में जमाया जाता है याद रखना वो स्ट्रक्चर्ड है, जिसमें टेबुलर फॉर्मेट में नहीं होता वो क्या होता है बच्चों, अनस्ट्रक्चर्ड। क्लियर? वेब पेज किसमें आएगा, ये क्वेश्चन आ चुका है। वो वेब पेज जो होते हैं, वेबसाइट के जो पेज बनते हैं उनको वेब पेज कहते हैं, और वेब पेज हमेशा अनस्ट्रक्चर्ड database के अंदर आते हैं। क्लियर बच्चों? और याद रखना अमेजन के जो भी आपको पता है, फ्लिपकार्ट है, अमेजन है, यूनिवर्सिटी है, इन सब के जो डेटा है वो स्ट्रक्चर डेटा है। क्यों? क्योंकि स्टूडेंट की एक फिक्स इंफॉर्मेशन है कि मान लीजिए एक हज़ार स्टूडेंट है, अपन को दस इन्फॉर्मेशन चाहिए तो दस की दस इन्फॉर्मेशन ही प्रत्येक स्टूडेंट की चाहिए, इसको बोलते हैं अपन स्ट्रक्चर।
कई बार ये क्वेश्चन आ चुका है, यूनिवर्सिटी का डेटा, फ्लिपकार्ट का डेटा, अमेजन का डेटा, ये सब किस में आता है? स्ट्रक्चर्ड। लेकिन अगर कोई वेबसाइट का डेटा पूछ रहा है या फिर याद रखिए कोई वेब पेज बना रहा है तो उनको बोलते हैं अपन अनस्ट्रक्चर्ड। मेरे हिसाब से स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। क्लियर बच्चों? ऐसे मैंने यहाँ पहले ही लिख दिया आपको ताकि आपके कोई प्रॉब्लम नहीं आए। क्लियर? हाँ जी, कोई डाउट हो तो बोलिए, कमेंट करते रहो। डीबी दो तरीके का होता है, डीबी दो तरीके का होता है, database दो तरीके का होता है। फाइल सिस्टम पहले बता चुका हूँ, database पे आ गए। अब database भी दो तरीके का होता है, एक स्ट्रक्चर्ड और एक अनस्ट्रक्चर्ड। database मतलब डेटा का कलेक्शन, रिलेटेड डेटा का कलेक्शन। वेबसाइट में भी रिलेटेड डेटा का कलेक्शन ही होता है और टेबल में भी रिलेटेड डेटा का कलेक्शन ही होता है, लेकिन एक टेबुलर फॉर्मेट होता है। क्लियर? एक टेबुलर फॉर्मेट होता है, रिलेशनल database होता है, उसको बोलते हैं स्ट्रक्चर्ड। और एक याद रखना, जिसमें डेटा का कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट नहीं होता, उसको क्या बोलते हैं? अनस्ट्रक्चर्ड। रिलेटेड डेटा के ग्रुप को ही database कहते हैं, रिलेटेड डेटा का ग्रुप को ही database कहते हैं। रिलेटेड डेटा का ग्रुप दो तरीके का हो सकता है, एक टेबुलर फॉर्मेट और एक टेबुलर फॉर्मेट के बिना। क्लियर? हाँ जी। चलो बच्चों अपन आगे बढ़ते हैं। अब बच्चों डीबी के साथ मैं एमएस मिला देता हूँ तो पूरा का पूरा अपना एक सॉफ्टवेयर पैकेज बन जाता है, उसको अपन कहते हैं DBMS. क्लियर? DBMS. अब इस dbms को करने के लिए बहुत सारे सॉफ्टवेयर आ रहे हैं, उनको अपन बोलते हैं dbms सर्वर। क्या बोलते हैं? dbms सर्वर। क्या बोलते हैं बच्चों? dbms सर्वर। याद रखना, डीबी आपकी टेबल है, उस टेबल को एसेस करने के लिए, डबलेट अपडेट करने के लिए, मॉडिफाई करने के लिए, डिलीट करने के लिए कोई ना कोई सॉफ्टवेयर चाहिए। तो डीबी प्लस एमएस मिलके आपका बना dbms. और dbms सर्वर बहुत सारे तरीके के हैं। आज की तारीख में सर्वर dbms सर्वर बहुत सारे तरीके के हैं, जैसे एसक्यूएल सर्वर हो सकता है, माई एसक्यूएल हो सकता है, ओरेकल हो सकता है, database टू हो सकता है। क्लियर? तो याद रखना, इसके ऊपर क्वेश्चन आ चुका है कि एसक्यूएल सर्वर किसने डेवलप किया था। याद रखना माइक्रोसॉफ्ट ने। क्लियर? माइक्रोसॉफ्ट ने। अगर मैं, मैं लिख देता हूँ यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट लिखा हुआ है। एसक्यूएल सर्वर किसने डेवलप किया था? माइक्रोसॉफ्ट। ओरेकल, ओरेकल का कोई भी हो, ओरेकल का चाहे नाइन आई हो चाहे इलेवन हो, कोई भी ओरेकल हो, क्लियर, चाहे ट्वेल्व सी हो, चाहे फिफ्टीन हो, चाहे एटीन आई हो, कोई भी हो, एक्स वाई जेड। याद रखना ये किसने डेवलप किया था? ओरेकल ने। क्लियर बच्चों? और माई एसक्यूएल भी किसने डेवलप किया था? माई एसक्यूएल किसने डेवलप किया था बच्चों? ये भी ओरेकल ने डेवलप किया था। याद रखना एसक्यूएल सर्वर अलग है, माई एसक्यूएल अलग है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सर दोनों में क्या अंतर है।
तो माई एसक्यूएल ओरेकल ने डेवलप किया था और एसक्यूएल सर्वर किसने डेवलप किया था? एमएस। ये क्यों बता रहा हूँ? क्योंकि अपन dbms पढ़ने जा रहे हैं, तो याद रखना database मैनेजमेंट सिस्टम बहुत सारी कंपनीज ने डेवलप किए हैं, कौन कौन सी कंपनी है उनके मैं नाम बता रहा हूँ और उन्होंने क्या डेवलप किया है ये दिमाग में रखना। एसक्यूएल सर्वर वर्ड आए तो माइक्रोसॉफ्ट डालना, क्लियर। और माई एसक्यूएल आए तो याद रखना ओरेकल, माई एसक्यूएल ओरेकल ने डेवलप किया था, क्लियर बच्चों। अच्छा, डीबी टू आए database टू, तो याद रखना आईबीएम ने डेवलप किया था। और ओरेकल के जितने भी dbms सर्वर है वो किसने डेवलप किया है बच्चों? ओरेकल ने डेवलप किया, क्लियर। अगर यहाँ तक कोई डाउट हो तो बोलिए। हाँ जी, कोई भी डाउट हो तो बोलिए बच्चों। थ्योरी है तो मैं थ्योरी लिखूंगा, उससे अच्छा मैंने पूरा बना दिया, पहले लिख दिया, अब उनको मैं समझा रहा हूँ, समझ लो। कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए और इजी है, बस ढंग से सुनना। कृति दीपांशी दीक्षित क्लियर है, कृति माली क्लियर है, भव्य शर्मा क्लियर है, ठीक है, <clears throat> क्लियर बच्चों। चलो बताइए, एक क्वेश्चन आया था बच्चों, माई एसक्यूएल किसका प्रोडक्ट है? माई एसक्यूएल किसका प्रोडक्ट है? माई एसक्यूएल किसका प्रोडक्ट है? जवाब ही नहीं आया, ओरेकल। और एसक्यूएल सर्वर किसका प्रोडक्ट है? तो माइक्रोसॉफ्ट। दोनों में अंतर है, ध्यान रखना। ओरेकल ओरेकल का होगा, डीबी टू database टू ये किसका है? तो ये आईबीएम का। क्लियर, नेक्स्ट। अच्छा, वेब पेज किस में आता है? तो अनस्ट्रक्चर्ड में आता है। यूनिवर्सिटी का डेटा है, आईआरसीटीसी का डेटा है, ये किस में आता है? स्ट्रक्चर। इसमें टेबल बन सकती है, टेबुलर फॉर्मेट में डेटा को शो कर सकते हैं, वो स्ट्रक्चर्ड है। जिसमें टेबुलर फॉर्मेट में डेटा को स्टोर नहीं कर सकते वो क्या है? अनस्ट्रक्चर्ड है। अच्छा, database दो तरीके का होता है, एक तो स्ट्रक्चर्ड, एक अनस्ट्रक्चर्ड। मेरे हिसाब से क्लियर, ये सब मैंने बोल दिया। database मैनेजमेंट सिस्टम कौन कौन से सॉफ्टवेयर आए, क्लियर बच्चों, कौन कौन से सॉफ्टवेयर आए, एक तरीके से ये याद रखो। database क्रिएट करने के लिए कौन कौन से सॉफ्टवेयर आए, तो अभी तक ये चार सॉफ्टवेयर काफ़ी फेमस हुए हैं, जिनमें से एसक्यूएल सर्वर है, माई एसक्यूएल है, ओरेकल है और डीबी टू है। क्लियर, डीबी टू किसका प्रोडक्ट है, ये क्वेश्चन आ चुका है, तो याद रखना आईबीएम का है। माई एसक्यूएल किसका है? तो ओरेकल का है। और एसक्यूएल सर्वर, क्लियर, एसक्यूएल के पीछे सर, सर्वर, तो ये किसका है? माइक्रोसॉफ्ट का है। एसक्यूएल की फुल फॉर्म क्या है? तो सीक्वेंशियल क्यूरी लैंग्वेज आपको अच्छी तरीके से पढ़ाया जाएगा, अभी तो तुम याद रखो SQL sequential query language, sequential query language. Clear, अभी तक कोई प्रॉब्लम हो तो बोलिए। स्ट्रक्चर्ड नहीं होती, यहाँ स्ट्रक्चर्ड ही होगा, structured query language. SQL language को सिक्वेंशियल क्यूरी लैंग्वेज कहते हैं। Structured query language full form बता रहा हूं मैं तो, सर्वर, सर्वर की फुल फॉर्म क्या है, स्ट्रक्चर्ड क्यूरी लैंग्वेज, ठीक है। नेक्स्ट चलिए, अब बच्चों ये क्वेश्चन आया है फाइल सिस्टम और DBMS सिस्टम में क्या अंतर है, क्लियर? तो देख लो एक बार, फाइल ऐसे मैं बता चुका हूँ, ऐसे मैं बता चुका हूँ, देखिए एक बार मैं पूरा समझा देता हूँ। यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है फाइल सिस्टम में और इसमें क्या अंतर है। तो देखो सबसे पहला एक एग्जाम्पल मैं ये दे रहा हूँ कि फाइल सिस्टम मान लीजिए, फाइल सिस्टम का एक एग्जाम्पल देते हैं। अगर मान लो फाइल सिस्टम ही होता और एक, एक ही टू जी बी की फाइल होती और टू जी बी की फाइल में से मान लो दस के बी का डेटा ही मेरे काम का है, टू जी बी की फाइल होती, टू जी बी की फाइल होती और दस के बी का डेटा ही मेरे काम का है, तो बच्चों फाइल सिस्टम में पूरी की पूरी फाइल आपके कंप्यूटर में आएगी। आपने भी देखा होगा पीडीएफ, मान लो आप कोई चीज़ पढ़ रहे हो और आपको आपका रिजल्ट आया, रिजल्ट आ गया, आपका रिजल्ट आ गया बच्चों, आपका रिजल्ट आ गया। तो रिजल्ट में क्या होगा, जैसे पीडीएफ फाइल है तो आपने पीडीएफ को डाउनलोड किया, चाहे वो दो एमबी की हो चाहे दस एमबी की हो, पूरी की पूरी फाइल आपने डाउनलोड कर ली। ये समझा रहा हूँ, बेसिक है, बहुत बेसिक है, लेकिन समझाना पड़ेगा, समझो। इसके ऊपर से क्वेश्चन आते हैं, क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, सब मैंने लिख दिए। अब मैं उनको एक एक चीज़ को समझा रहा हूँ। मान लो पीडीएफ फाइल में आपका रिजल्ट आया और पीडीएफ फाइल कितने लोगों की है, एक लाख लोगों की है, एक लाख लोगों का रिजल्ट आया। जैसे ही मैं उसको डाउनलोड करता हूँ, आपकी पूरी पीडीएफ फाइल अपने कंप्यूटर के अंदर आ जाती है। अपन को तो केवल अपने रोल नंबर से पता है, अपने रोल नंबर से मतलब है, दूसरों से कोई मतलब नहीं है। फिर भी मेरी मजबूरी को देखिए, फाइल सिस्टम में पूरी की पूरी फाइल अपने कंप्यूटर के अंदर आ जाती है, अपने कंप्यूटर के अंदर आ जाती है, लेकिन उसमें से काम कितने जी, कितना डेटा है, केवल दस के बी का डेटा काम का है। फाइल मान लो कितने जी बी की है, दो जी बी की है, काम का डेटा कितना है, दस के बी, लेकिन फाइल सिस्टम की प्रॉब्लम क्या है, आपके कंप्यूटर में पूरी टू जी बी आ गया। लेकिन बच्चों आप सबको पता है जब से database आया है तब से पीडीएफ फाइल बनना कम हो गई। यूनिवर्सिटी का डेटा है, यूनिवर्सिटी के पोर्टल पे जाओ, आपको क्या करना है, आपका रोल नंबर डालना है, आपका रोल नंबर डालते ही आपके कंप्यूटर के अंदर केवल आपका ही रिजल्ट शो होगा, दूसरों से कोई मतलब नहीं होता और आपको जो चाहिए वो मिल जाता है। इसलिए फाइल सिस्टम से अच्छा कौन सा है, database मैनेजमेंट सिस्टम। क्लियर बच्चों, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। मान लो एक पूरी मूवी है तो मूवी एक फाइल होती है, उस पूरी मूवी को अगर मैं लेना चाहता हूँ अपने कंप्यूटर के अंदर तो पूरी मूवी आएगी, कंप्लीट मूवी आएगी, उसका एक पार्ट नहीं आएगा। ये फाइल सिस्टम है बच्चों।
मतलब समझ में आ गया होगा, database में आप पर्टिकुलर कोई भी पार्ट उठा सकते हो। वो कैसे उठाते हो? प्राइमरी की, कैंडिडेट की, फॉरेन की, इनके थ्रू उठाते हैं। लेकिन याद रखना फाइल सिस्टम में पूरी की पूरी फाइल आपके कंप्यूटर के अंदर आती है, चाहे वो आपके यूज आए चाहे नहीं आए। लेकिन DBMS में आप पर्टिकुलर जो डेटा चाहिए वो आपको मिल जाता है, क्योंकि डेटा फाइल किसके फॉर्मेट में सेव रहता है, टेबल के फॉर्मेट में सेव होता है, इसलिए पर्टिकुलर जो डेटा चाहिए वो आपको मिल जाता है। कोई डाउट हो तो बोलिए। मेरे हिसाब से पहला पॉइंट क्लियर हो गया होगा। What is the difference between file system, file system और database मैनेजमेंट सिस्टम। क्लियर? ये नोट्स आपके पास रहेंगे, जब भी इनको देखोगे एक मिनट में आपके समझ में आ जाएंगे कि गुरुजी ने क्या बताया था। यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है। याद रखना कि फाइल सिस्टम एक बहुत बड़ी मेमोरी को ऑक्यूपाई करता है। क्यों? क्योंकि आपको कभी भी कोई डेटा चाहिए तो पूरी की पूरी फाइल पहले आपके कंप्यूटर में आएगी। मान लो पीडीएफ का 90% हिस्सा आपके कंप्यूटर में आया तो फाइल ओपन ही नहीं होगी। क्लियर बच्चों? बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मेमोरी ऑक्यूपाई ज़्यादा करता है file system. Database management system आपको जितनी रिक्वायरमेंट है उतना ही बताता है। क्लियर? हाँ जी बच्चों, ये चीज़ मैं बता ही चुका हूँ। एट्रीब्यूट्स याद रखना कि अगर मान लो आप 15 लाख एम्प्लॉई है और उन सारे एम्प्लॉय को मैं एक चीज़ और जोड़ देता हूँ बोनस, तो आप बताइए 15 के 15 लाख एम्प्लॉय में एक नया एट्रीब्यूट जोड़ना पड़ेगा। फाइल सिस्टम में सभी प्रोग्राम जो 15 लाख एम्प्लॉय है उन सभी के प्रोग्राम में आपको एट्रीब्यूट्स जोड़ना पड़ेगा, बहुत कॉम्प्लिकेट हो जाएगा। लेकिन एमएस इसके अंदर ऐसा नहीं होगा। टेबल के अंदर क्या होगा, आपको केवल एक कॉलम जोड़ना पड़ेगा जिसको कहते हैं बोनस, और उस बोनस को सभी के अंदर सेट कर दिया जाएगा। एट्रीब्यूट जोड़ना किसके अंदर आसान है, database मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर आसान है। नई इंफॉर्मेशन जोड़ना फाइल सिस्टम के अंदर इतना ही मुश्किल है। क्लियर? मेरे हिसाब से ये भी आपके सामने आ गया होगा। कॉन्करेंसी क्या है तो ये भी देख लीजिए आप। कॉन्करेंसी कंट्रोल क्या होता है, कॉन्करेंसी तो देखिए याद रखना database मैनेजमेंट सिस्टम कॉन्करेंसी बनाता है। क्या होता है कॉन्करेंसी, तो देखिए मान लो एक रेलवे का सर्वर है, इस रेलवे के सर्वर के ऊपर यहाँ पर आपकी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है। ये आपको नए नए वर्ड दिख रहे होंगे लेकिन आपके समझ में आ जाना चाहिए। एट्रीब्यूट्स का मतलब मैं पहले बता चुका हूँ कि फाइल सिस्टम में मान लीजिए 15 के 15 लाख एम्प्लॉयज के लिए एक कॉलम और बढ़ाना है, बोनस, तो सभी फाइल के अंदर आपको बोनस जोड़ना पड़ेगा। क्लियर? जोड़ना पड़ेगा, कितना कॉम्प्लिकेशन बन गया। लेकिन आपको पता है टेबल के अंदर ऐसा नहीं करना है, सॉफ्टवेयर को नहीं बदलना है, वहाँ तो सॉफ्टवेयर भी बदलेगा, सब कुछ बदल जाएगा फाइल सिस्टम के अंदर। लेकिन database में मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर में एक चीज़ ऐड हो जाएगी, बदलना कुछ भी नहीं, एक चीज़ ऐड हो जाएगी, एक ही जगह ऐड हो जाएगी, सभी प्रोग्राम में ऐड नहीं होगा क्योंकि सब पूरी टेबल के लिए केवल सिंगल प्रोग्राम है। और वहीं पर जाके आप बोनस, बोनस के प्रोग्रामिंग को ऐड कर दीजिए और टेबल में भी जाके आप बोनस की प्रोग्रामिंग को ऐड कर दीजिए। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। वो आप सभी 15 लाख प्रोग्राम चेंज होंगे या केवल एक ही प्रोग्राम चेंज हो रहा है। क्लियर बच्चों? ठीक है।
अब अपन चलते हैं कॉन्करेंसी कंट्रोल क्या होता है। तो DBMS के अंदर क्या होता है, मान लीजिए ये आपकी इंफॉर्मेशन है, बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, जहाँ अपन को ज़्यादा समझने की जरूरत होगी वहीं पर रुकेंगे, बाकी अपन चल रहे हैं। क्लियर। देखो DBMS में क्या है, मान लीजिए यहाँ पर बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, आ, ये है वन, ये अरविंद, क्लियर, कोर्स का नाम है, मान लीजिए ये हिंदी और फीस है इसकी पंद्रह सौ रुपये। ऐसे ये टू है, यहाँ पर अंबिका है, क्लियर, और यहाँ पर सब्जेक्ट है इंग्लिश और फीस है सोलह सौ। अब बच्चों मान लीजिए इस टेबल को, ये रेलवे का ले लो या कुछ भी ले लो, अपन तो रेलवे ले लेते हैं, क्लियर, और रेलवे के या फिर यूनिवर्सिटी ले लीजिए, जो भी आपको लेना है ले लीजिए, केवल आपको समझना। कॉन्करेंसी का क्या मतलब होता है, आपने बहुत बार ये वर्ड सुना होगा, concurrency control, concurrency control, concurrency control, लेकिन आपको आज तक पता नहीं कंकरेंसी कंट्रोल होता क्या। देखो इसका मैं आपको सिंपल सा मीनिंग समझाता हूँ। मान लीजिए आप बीस लोग एक साथ यूनिवर्सिटी के सर्वर पे आए, कितने लोग, बीस लोग, क्लियर बच्चों, ये बीस लोग एक साथ सर्वर पे आए, किसके, यूनिवर्सिटी के सर्वर पे, और सब अपना अपना रिजल्ट देख रहे हैं। क्लियर बच्चों। तो होता क्या है, आप ये फिक्स होता है कि आप देख सकते हो, आप देख सकते हो, इसमें चेंज नहीं कर सकते, आप इसमें चेंज नहीं कर सकते, आप केवल देख सकते हो। तो बीस के बीस लोग इस डेटा को देख रहे हैं। क्लियर बच्चों, इसको बोलते हैं read read problem, concurrency, read read, read read केवल देख सकते हो, आपको कुछ भी नहीं करना। अब मान लीजिए बच्चों ने ऑब्जेक्शन उठा दिया, सर ये तो रिजल्ट ही गलत है, यूनिवर्सिटी ने गलत डेटा चढ़ा दिया, जो टॉपर था वो तो फेल हो गया। तो क्या होता है, थोड़ी देर के बाद वो रिजल्ट गायब हो जाता है। बच्चों आप सबको पता है उस रिजल्ट में क्या किया जा रहा होगा, राइट किया जा रहा होगा। क्लियर बच्चों, राइट किया जा रहा होगा, रीड भी हो रहा होगा, कौन एडमिनिस्ट्रेटर देख भी रहा है और उसको राइट भी कर रहा है, इसको बोलते हैं रीड राइट। क्लियर। तो याद रखना, याद रखना जब राइट हो रहा होगा तो रीड नहीं होगा, याद रखना। रीड रीड तो हो सकता है, आप सबको पता है, अपन वेबसाइट के ऊपर गए, आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूँ, कोई टेबल है उसको आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूँ, कोई रिजल्ट आप भी देख रहे हो, मैं भी देख रहा हूँ। ये रीड रीड है बच्चों, याद रखना, आप राइट नहीं कर सकते, आपके रोल नंबर को नहीं बदल सकते, आपके अंकों को नहीं बदल सकते, जो आ गया वो आ गया। Read read clear, read read allow है, लेकिन रीड राइट अलाउ नहीं है। लेकिन कुछ के लिए रीड राइट अलाउ है, जैसे एडमिनिस्ट्रेटर, तो वो देख भी रहा है और उसको चेंज भी कर रहा है। क्लियर। अच्छा बच्चों याद रखना, database में रीड राइट नहीं चलेगा, यूजर के ऊपर रीड राइट नहीं चलेगा कि अगर रीड रीड कर रहा है तो वो राइट नहीं कर सकता। हाँ आप बताइए, क्या राइट रीड कर सकता है? नहीं कर सकता। क्या वो राइट राइट कर सकता है? नहीं कर सकता। क्लियर बच्चों, मान लो आप भी लिख रहे हो और दूसरा बंदा भी लिख रहा है तो ये नहीं चल सकता।
क्लियर? आप भी लिख रहे हो, दूसरा भी लिख रहा है, तो ये नहीं चल सकता। मान लो आप एक टिकट बुक कर रहे हो और दूसरा बंदा भी टिकट बुक कर रहा है, तो एक टाइम के ऊपर दोनों टिकट बुक नहीं होगा, कुछ मिली सेकेंड माइक्रो सेकेंड का अंतर होगा। राइट करना, टिकट को बुक करना, राइट करना, चार लोग राइट कर रहे हैं, इसका मतलब चारों को एक फिक्स टाइम के ऊपर राइट नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा micro second, nano second, pico second, कुछ भी अंतर हो, लेकिन थोड़ा सा टाइम का अंतर रहता है। Write write, clear? Write write को हैंडल करता है, कौन हैंडल करता है? DBMS, database management system. Read write को भी हैंडल करता है, रीड राइट को भी हैंडल करता है बच्चों। आप एक चीज देखो, कई बार सर्वर के ऊपर कोई नई चीज चेंज करते हैं तो वहाँ लिखा होता है कि मेंटेनेंस चल रहा है, आप दो घंटे तक इसके ऊपर काम नहीं कर सकते। समझ में आ गया? इसका मतलब जब राइट हो रहा होगा तो आप रीड नहीं कर सकते। क्लियर? समझ में आ गया होगा। यानी ये सब काम, ये काम एक साथ नहीं हो सकता, ये काम एक साथ नहीं हो सकता, ये काम एक साथ नहीं हो सकता। रीड बहुत बहुत सारा रीड एक साथ चल सकता है। याद रखना, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ जाता है कि database में क्या चीज पॉसिबल है, तो रीड रीड पॉसिबल है, रीड राइट नहीं। क्लियर बच्चों? रीड राइट नहीं, राइट रीड नहीं और राइट राइट नहीं हो सकता। ये तो आप खुद भी समझदार हो। मान लीजिए अपडेट करना है, रेलवे की आईआरसीटीसी की वेबसाइट को अपडेट करना है, तो उस समय आप रीड नहीं कर सकते। क्लियर बच्चों? हाँ, आप दो तीन जगह से राइट राइट हो रहा है तो भी आप रीड नहीं कर सकते। समझ में आ गया? दो जगह से राइट राइट हो सकता है क्या नहीं? पहले ये राइट करेगा फिर ये राइट करेगा, टाइम इतना कम होता है बच्चों, अपन को महसूस ही नहीं होता है। क्लियर? ये सब अलग अलग टाइम पे होते हैं, अलग अलग टाइम, अलग अलग टाइम, अलग अलग टाइम, ये एट ए टाइम हो सकता है। क्लियर? मेरे हिसाब से कंकरेंसी समझ में आ गई होगी। कॉन्करेंसी एक साथ, कॉन्करेंसी एक साथ, कॉन्करेंसी एक साथ, कॉन्करेंसी एक साथ। तो database में क्या होता है, इस तरीके से मैनेजमेंट होता है। कॉन्करेंसी का मतलब एक साथ। database में इस तरीके का मैनेजमेंट होता है कि इन सबको, इन सबको वो हैंडल कर लेता है, लेकिन फाइल सिस्टम इन सबको हैंडल नहीं कर पाता बच्चों। फाइल सिस्टम इन सबको हैंडल नहीं कर पाता है, फाइल सिस्टम इन सबको हैंडल नहीं कर पाता है। मान लो फाइल सिस्टम के अंदर दो लोग एक ही फाइल को रीड कर रहे हैं, बिल्कुल कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर बच्चों? लेकिन जब उसका अपडेट होगा ना, उसका अपडेट होगा, क्या बोला मैंने, जब उसका अपडेट होगा तो कुछ भी काम नहीं हो रहा। बिल्कुल मान लो दस मिनट लगे फाइल सिस्टम को अपडेट होने में, कितना मिनट बच्चों? दस मिनट। तो दस मिनट तक कुछ भी काम नहीं होगा, कुछ भी काम नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर बच्चों सबको थोड़ा थोड़ा टाइम दे दिया जाता है कि ठीक है आपका टिकट कटा यहाँ पर, तो एक मिली सेकेंड के बाद आपको दूसरा नंबर। कंकरेंसी कंट्रोल किसके अंदर होता है बच्चों? database के अंदर। अच्छा, ये पॉइंट क्लियर हो गया है तो बताइए। अच्छा, कंकरेंसी कंट्रोल किसके अंदर होता है? database, database, database. याद रखना, आप क्या काम कर सकते हो, आप क्या काम कर सकते हो, आप राइट रीड रीड कर सकते हो, लेकिन राइट रीड, रीड राइट और राइट राइट नहीं कर सकते एक साथ, एक साथ। तो फिर database क्या करता है, database उनके बीच में थोड़ा थोड़ा गैप बना देता है। क्लियर बच्चों? ये मैनेजमेंट का काम कौन कर रहा है? Database management system.
अच्छा बच्चों, सिक्योरिटी रोल बेस्ड ये भी देख लो। सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है कौन? database. एक बात बताओ, आप यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी के अंदर सबके अलग अलग स्कीमा होते हैं। हाँ जी, अभी तक कोई प्रॉब्लम हो तो बोलो। ठीक है, कॉन्करेंसी का मतलब समझ में आ गया, एट्रीब्यूट चेंज करने का मतलब समझ में आ गया, पूरी फाइल आएगी कम आएगी ये समझ में आ गया। अब आ जाए सिक्योरिटी, क्लियर। इत, ये इतना डीप में कभी पूछते नहीं है, लेकिन मेरे आदत है सब कुछ बताने की, और फिर क्लियर कर देता हूँ। थ्योरी है, जहाँ भी नहीं समझ में पूछ लेना, रुकने का तो कोई मतलब ही नहीं है, इसमें समझाने का कुछ है नहीं, सुनोगे तो अपने आप समझ में आ जाएगा। अभी तक के तीन पॉइंट क्लियर है क्या, ये बताइए। वीडियो को एक से दो बार देखोगे तो और क्लियरिटी आ जाएगी। कॉन्करेंसी एक साथ, कॉन्करेंसी एक साथ, एक साथ क्या हो सकता है? राइट रीड रीड हो सकता है, रीड राइट ये नहीं हो सकते। चार तरीके के ऑपरेशन होते हैं, सब समझ में आ गया होगा बच्चों, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं। सिक्योरिटी, सिक्योरिटी database के अंदर रोल बेस्ड सिक्योरिटी होती है। कैसे, मैं बता देता हूँ। एक स्कीमा स्टूडेंट का है, एक स्कीमा यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, एक स्कीमा किसका है? स्टूडेंट का, एक स्कीमा किसका है? टीचर का, एक स्कीमा किसका है? डीन का। आप बताइए, मैं मेरा लॉगिन आईडी पासवर्ड मेरे को मिला तो बच्चों मैं तो केवल स्टूडेंट सेक्शन ही देख सकता हूँ, टीचर टीचर का सेक्शन देखेगा, डीन डीन का सेक्शन देखेगा, या फिर मैं डायरेक्ट डीन का सेक्शन देख लूंगा, ऐसा नहीं होता। database में सबके अपने अपने स्कीमा है कि स्टूडेंट, देखो टेबल तो एक साथ ही बन गई, टेबल में तो पचास कॉलम आ गए। अब टेबल में से कौन कौन से एट्रीब्यूट्स दिखेंगे, टेबल में से कौन कौन से एट्रीब्यूट्स दिखेंगे, इसकी प्रोग्रामिंग की जाती है कि मान लीजिए स्टूडेंट को दस ही एट्रीब्यूट्स दिखेंगे, टीचर को तीन ही एट्रीब्यूट्स दिखेंगे, डीन को पूरे पचास एट्रीब्यूट्स दिखेंगे। तो बच्चों इसको बोलते हैं रोल बेस्ड सिक्योरिटी। सबका अपना अपना रोल है और सबकी अपनी अपनी सिक्योरिटी है। कॉमन सी बात है, डीन की सैलरी अपन को नहीं दिखानी, तो बच्चों कॉमन सी बात है वो डीन की सैलरी केवल डीन को ही दिखेगी। Role based security. चलो अब मेरे हिसाब से यूनिवर्सिटी का एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। रोल बेस्ड सिक्योरिटी किसको कहते हैं कि टेबल एक ही है, टेबल एक ही है, पूरे के पूरे यूनिवर्सिटी की एक ही टेबल है, उसमें पचास एट्रीब्यूट्स ही है। लेकिन आप बताइए आपका रिजल्ट आता है तो आप केवल क्या देख पाते हो? रोल नंबर और आपका पासवर्ड, यही ये दो चीज आप देख पाते हो और दोनों डालते हो और आपको मिल जाता। डीन उसमें कुछ और डालता है, डीन को कुछ और मिल जाता है, टीचर कुछ और डालता है, टीचर को उसका टाइम टेबल मिल जाता है। टेबल तो एक ही है लेकिन बच्चों सबका अलग अलग स्कीमा है। यूजर को ये दिख, स्टूडेंट को ये दिखेगा। देखो एक बार बताओ, आप Ambika Classes के ऐप पे पढ़ रहे हो, क्या आप बताइए आपका सेक्शन अलग है और कोचिंग का सेक्शन अलग है? कोचिंग को आपका व्यू नहीं दिखेगा और आपको कोचिंग का व्यू नहीं दिखेगा। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। इसको बोलते हैं रोल बेस्ड सिक्योरिटी।
एडमिनिस्ट्रेटर को अलग चीज दिखती है, स्टूडेंट को अलग चीज दिखती है, रोल बेस्ड सिक्योरिटी। लेकिन फाइल सिस्टम में ऐसा नहीं होता। आपने मूवी ले ली तो मूवी ले ली, अगर आपने शुरू में देखो फाइल सिस्टम में क्या है, आपका computer operating system file system है, आपने कंप्यूटर को स्टार्ट किया, कंप्यूटर को अगर आपने स्टार्ट कर दिया थोड़ी देर के लिए तो शुरू में वो पासवर्ड मांग लेता है, एक बार एंट्री करने के बाद आप खूब धाम धीम कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये फाइल सिस्टम की प्रॉब्लम है। एक मूवी है तो सबको वैसी दिखती है, आपको भी वैसी, मेरे को भी ऐसी, टीचर को भी ऐसी, इसको फाइल सिस्टम कहते हैं। फाइल सिस्टम में रोल बेस्ड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है, dbms में रोल बेस्ड सिक्योरिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है, जिसको जितना चाहो उतना दिखाओ। और ये कैसे होता है, ये सब इंडिपेंडेंस लेवल के हिसाब से होता है। अगर आपके इतना समझ में आ गया है तो बताइए। हाँ जी, रोल बेस्ड सिक्योरिटी का क्या मतलब है, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। रोल बेस्ड सिक्योरिटी कौन प्रोवाइड करता है, तो रोल बेस्ड सिक्योरिटी हमेशा database मैनेजमेंट सिस्टम प्रोवाइड करता है। कॉन्करेंसी कौन प्रोवाइड करता है, database मैनेजमेंट सिस्टम प्रोवाइड करता है। कॉन्करेंसी कितने तरीके की होती है, कॉन्करेंसी चार तरीके की होती है। एट्रीब्यूट्स, एट्रीब्यूट्स ऐड करना कौन किसमें अच्छा है, तो database में एट्रीब्यूट्स ऐड करना अच्छा है। पूरी फाइल किसमें डाउनलोड होती है, तो फाइल सिस्टम में पूरी फाइल आती है। जैसे पीडीएफ क्या है, फाइल है, एक्सेल क्या है, फाइल है, क्लियर मूवी क्या है, फाइल है, सी प्रोग्राम क्या है, फाइल है। सारा अधिकतर काम किसमें होता है, फाइल। लेकिन इससे पीछा छुड़ा के अपन किधर जा रहे हैं, dbms की तरफ। क्यों जा रहे हैं, सबको रीजन पता चल गया, dbms बेस्ट है, dbms बेस्ट है। हाँ जी बच्चों, अब आ जाइए रिडंडेंसी क्या होता है। तो रिडंडेंसी देखिए, मान लो एक बार बताइए फाइल सिस्टम में क्या होता है। मान लो एक मूवी है, उसको 20 बार भी अगर आप लोड करोगे तो हो जाएगी, 20 बार भी अगर लोड करोगे तो वो हो जाएगी, बस आपको नाम चेंज करना है। एक मूवी है, उसका नाम चेंज करते ही वो 20 बार लोड हो जाएगी। लेकिन बच्चों फाइल सिस्टम में ऐसा नहीं होता, एक ही स्टूडेंट का रिजल्ट 10 जगह लोड हो सकता है क्या, नहीं हो सकता, क्योंकि उसके अंदर प्राइमरी की चलती है। मान लो एक ही स्टूडेंट का नाम अरविंद है, उसके पिताजी का नाम सूरज है और मदर का नाम, चलिए पिताजी स्टूडेंट और पिताजी का नाम सेम है, अरविंद सूरज, दूसरे लड़के का नाम भी अरविंद और उसके पिताजी का नाम भी सूरज है, तो ये टेबल में लोड हो जाएगा। लेकिन आपको याद रखना है नेम कोई प्राइमरी की नहीं होता है, प्राइमरी की उसका रोल नंबर होता है। तो अगर पहला अरविंद और दूसरा अरविंद अलग अलग है, देखो अरविंद और सूरज, अरविंद और सूरज दोनों मैच करके, लेकिन याद रखना ऐसे सेव नहीं होता टेबल के अंदर, क्योंकि बच्चों ऐसे तो आपको पता है यूनिवर्सिटी जब रिजल्ट देता है तो हजारों बच्चों के डेट ऑफ बर्थ सेम हो सकते हैं, क्लियर। इंडिया के हजारों बच्चों के डेट ऑफ बर्थ सेम हो सकते हैं, हजारों बच्चों के नाम सेम हो सकते हैं, पिता का नाम भी सेम हो सकता है, लेकिन सैकड़ों बच्चे ऐसे भी होंगे जिनके सारे कॉलम ही सेम है।
आप बताइए रिजल्ट किसका निकालना है, रिजल्ट किसी और का निकालना, आ किसी और का जाता है, दिक्कत हो जाती है। तो database में क्या होता है, प्राइमरी की के थ्रू कोई ना कोई ऐसी चीज होती है जो सबकी यूनिक है। जैसे मोबाइल नंबर पूरे हिंदुस्तान के अलग है, पासवर्ड, हाँ, मान लो कोई पासवर्ड अगर है, पासवर्ड छोड़ दीजिए, ये ले लो, आधार कार्ड नंबर पूरे इंडिया के अलग है। अगर यूनिवर्सिटी की बात करता हूँ तो रोल नंबर पूरी यूनिवर्सिटी के रोल नंबर अलग है, रजिस्ट्रेशन नंबर वो अलग होते हैं, लाइसेंस नंबर वो सब अलग होते हैं। तो ऐसी कोई ना कोई की आपको सेट करनी पड़ती है किसके अंदर, database के अंदर, जो यूनिकली होती है, सभी लोगों की यूनिकली होती है। तो आप बताइए क्या डेटा रिडंडेंट हो सकता है क्या, किसके अंदर, database के अंदर नहीं हो सकता। किसके अंदर हो सकता है, फाइल सिस्टम के अंदर। आप देख लो ना, आप कोई भी मूवी, मान लो एक मूवी मैंने देखी थी, उसका नाम था तेरे नाम। जीवन में एक ही मूवी देखी है, उसका नाम है तेरे नाम। और उसके बाद मैंने अपनी हेयर स्टाइल भी तेरे नाम ही करवा ली थी। अच्छा बच्चों, एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, तो उस मूवी को आप अपने कंप्यूटर में बीस जगह अलग अलग नाम से सेव कर सकते हैं। लेकिन आप बताइए, आप बताइए DBMS में जैसे ही वन अरविंद सूरज, वन अरविंद सूरज आएगा और रिडंडेंट हो जाएगा और एक ही रिप्रेजेंट करेगा। समझ में आ गया होगा, रिडंडेंसी का मतलब होता है रिपीटेशन। DBMS में रिपीटेशन कम होता है और अगर रिपीटेशन होता है तो उसको DBMS सर्वर हटा देता है। क्लियर बच्चों को डाउट हो तो बोलिए। फाइल सिस्टम में ऐसे तो एक, एक मूवी को अगर आप सेव करते हो और एक ही नाम से सेव करते हो, नहीं होती, लेकिन नाम बदलते ही डेटा तो वही है, नाम ही तो बदला आपने। तो बच्चों इस तरीके से रिडंडेंसी बढ़ जाती है। किसके अंदर, फाइल सिस्टम। एक पीडीएफ को आप हजार बार किसके अंदर आपके कंप्यूटर में सेव कर देते हो, हजार बार। कई बार वो कहता है कि ये पीडीएफ ऑलरेडी है, क्या तुम इसको सेव करना चाहते हो, यस कर देते हो, हो जाती है सेव। क्लियर है बच्चों? लेकिन database में ऐसा नहीं है। अगर तुम्हारे समझ में आ गया है तो बताइए, what is the difference between file system and database management system. Redundant कौन ज़्यादा है, तो याद रखना फाइल सिस्टम बकवास है, database अच्छा है। कंकरेंसी कंट्रोल किसमें होता है, तो database में होता है। कंकरेंसी कितने तरीके की होती है, तो चार तरीके की होती है। एट्रीब्यूट जोड़ना किसमें आसान है, तो database में आसान है। पूरी फाइल किसमें आती है, तो फाइल सिस्टम में आती है। database में तो जितना यूज होता है उतना ही आता है। क्लियर बच्चों? मेरे हिसाब से अच्छी तरीके से क्लियर हो गया होगा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। हाँ जी, पहले तो ये बताइए, लगभग एक घंटा हो चुका मेरे को पढ़ाते हुए, आपके समझ में आ रहा है या अच्छी तरीके से समझ में आ रहा है? एक तो होता है समझ में आ रहा है और एक होता है कि बहुत अच्छी तरीके से क्लियर है। क्लियर? ठीक है। अब बच्चों अपन आगे बढ़ते हैं। देखिए ये dbms के आर्किटेक्चर है, तो याद रखना dbms के दो तरीके का आर्किटेक्चर। अब तक तो मैंने क्या क्या समझा दिया, dbms क्या होता है, कौन कौन से dbms आए हैं, डीबी भी दो तरीके का होता है, स्ट्रक्चर्ड और अनस्ट्रक्चर्ड होता है, dbms और फाइल सिस्टम में क्या अंतर है, एट्रीब्यूट्स किसको कहते हैं, टपल किसको कहते हैं और रिलेशन किसको कहते हैं, टेबल किसको कहते हैं। क्लियर, ये सारी चीज़ मैंने समझा दी। Related group, related data, related data word use करना, रिलेटेड डेटा ही टेबल में आ सकता है। स्टूडेंट है तो स्टूडेंट से रिलेटेड ही आना चाहिए, भैंस का कलर नहीं पूछ सकते उस टेबल के अंदर। Clear, related data, related data. हाँ जी बच्चों, dbms के आर्किटेक्चर दो तरीके के होते हैं, एक तो टू टीयर dbms और एक थ्री टीयर dbms. आजकल जो ज़्यादा यूज हो रहा है वो थ्री टीयर dbms हो रहा है, पहले टू टीयर dbms होता है। मैं आपको एक एग्जांपल से दोनों समझा देता हूँ, समझना और अच्छी तरीके से समझना। ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड लैंग्वेज है, अगर एक एक एग्जांपल तुम्हारे दिमाग में रख लिया तो तुम dbms के बादशाह बन जाओ। एक एक एग्जाम्पल आपके दिमाग में रखना है बस। क्लियर। देखो, एक तो टू टीयर, टू टीयर का मतलब क्या होता है, एक मिनट सुनिए। यहाँ पर आपका database है, यानी आपकी टेबल है, और ये क्लाइंट है, ये क्लाइंट है। यहाँ पर क्या है, वही आपका database है, ये आपकी टेबल है। database में जब भी बोलूँगा तो याद रखना database मैनेजमेंट सिस्टम पूरे की बात कर रहा हूँ। ये टेबल है और इसका सॉफ्टवेयर है। यहाँ बिजनेस लेयर आ गई या क्लाइंट आ गई। एक मिनट सुनो, ये क्लाइंट और ये क्या होता है तो एक बार इसको समझना बच्चों। मान लो एक एग्जांपल देता हूँ, उससे समझ में आएगा आपको। दो तरीके से टिकट बुकिंग होती है आईआरसीटीसी पे। एक तो मैं राणा प्रताप नगर रेलवे स्टेशन पे जाऊंगा और उनको बोलूंगा मेरा टिकट बुक कर दीजिए। और एक बच्चों आप अपने मोबाइल को निकालते हो, आईआरसीटीसी का एप्लीकेशन डाउनलोड करते हो, एप्लीकेशन डाउनलोड करके और आप टिकट बुक करते हो। दोनों में क्या अंतर है? जो राणा प्रताप नगर पे गए वो टू टीयर है, और जो आप खुद घर पे बैठ के ही आईआरसीटीसी में टिकट बुक कर रहे हो वो कौन सा है, थ्री टीयर है। तो कॉमन सी बात है बच्चों, यही ज़्यादा चल रहा है, ये अब कम हो गया। पहले बच्चों राणा प्रताप नगर रेलवे स्टेशन के ऊपर बहुत बड़ी बड़ी लाइन लगती थी, क्यों? क्योंकि ये फैसिलिटी कम थी। लेकिन आने वाले चार पाँच जो आए चार पाँच साल पीछे वाले, उनके अंदर फैसिलिटी इसमें कन्वर्ट हो चुकी है। टू टीयर समझ में आ गया होगा, थ्री टीयर समझ में आ गया होगा। इसमें क्या होता है तो सुनिए, यहाँ पर जाओगे आप तो यहाँ पर कोई स्टेशन पे बैठा होगा जो टिकट बुक करता है। आजकल तो इनका ज़माना जा चुका है, ये बेरोजगार हो चुके हैं। लेकिन कॉमन सी बात है, पहले क्या होता था, टिकट बुक कराने वहीं जाते थे, टिकट बुक करते थे। तो बच्चों यहाँ पर क्या होता था, यहाँ पर क्लाइंट, क्लाइंट, यहाँ पर बच्चों एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये जो क्लाइंट है तीन चीज़ होती है समझना। एक होता है बच्चों इंटरफेस, एक होता है बच्चों डिजाइनर, और एक होता है बच्चों एडमिनिस्ट्रेटर।
ये तीन लोग होते हैं, इंटरफेस, डिजाइनर और इंटर एडमिनिस्ट्रेटर। इन तीनों के बारे में जब तक समझ में नहीं आएगा तब तक कुछ नहीं कर सकते आप। एक बार बताइए इंटरफेस क्या होता है और ये डिजाइनर क्या होता है और एडमिनिस्ट्रेटर क्या होता है। इसको मैं एक कंसेप्ट से समझाता हूँ। जो dbms के ऊपर कंट्रोल करता है, जो dbms पे कंट्रोल करता है उसका नाम होता है एडमिनिस्ट्रेटर, और जो dbms तैयार करता है वो डिजाइनर होता है, जिसमें टेबल आ गई, टेबल बनाता है, टेबल बनाता है, दो टेबल के बीच में रिलेशन डिफाइन करता है, रिलेशन डिफाइन करता है, क्लियर, वो होता है डिजाइनर। और एक बच्चों इंटरफेस, इंटरफेस जैसे कोई वेबसाइट है, क्लियर, या कोई एप्लीकेशन है, कोई एप्लीकेशन है, कोई वेबसाइट है, ये जो डेवलप करता है वो इंटरफेस। आप सबको पता है, आप जावा, वीबी, पीएचपी इसके अंदर इंटरफेस डिजाइन करते हो। जावा, वीबी, पीएचपी के अंदर आप इंटरफेस डिजाइन करते हो। आपने एप्लीकेशन बनाई, आईआरसीटीसी की एप्लीकेशन बनाई, जो आप आईआरसीटीसी की एप्लीकेशन बना रहे हो, आप इंटरफेस डिजाइनर हो, आप इंटरफेस डिजाइनर हो, क्लियर बच्चों, आप आई इंटरफेस डिजाइनर हो। एक होता है जो टेबल बनाता है, स्कीमा बनाता है, एट्रीब्यूट डिफाइन करता है, टपल्स डिफाइन करता है, क्लियर, उनकी इंफॉर्मेशन डिजाइन करता है, टेबल बनाता है, टेबल के बीच में रिलेशनशिप बताता है, क्लियर बच्चों, वो होता है आपका क्या, डिजाइनर। और एक होता है जो इसके ऊपर कंट्रोल करता है, उसका नाम है database management system. Database management system जैसे ओरेकल है, एसक्यूएल है, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा बच्चों। यहाँ पर जो बैठता है, जो इनको कंट्रोल करता है, वो आपका dbms है। ये तीन चीजें। मान लो एक बंदे को मैंने बोला, एक कंपनी के अंदर मैं गया और मैंने उसको बोला, कंपनी को बोला, कंपनी को बोला कि भैया मेरे को ऐसा ऐसा मेरा database डिजाइन करवाना है। तो बच्चों कंपनी के जो बंदे टेबल बनाते हैं, डिजाइन करते हैं, क्लियर, मतलब जो दिमाग लगाते हैं ना, जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर होते हैं, बड़े सॉफ्टवेयर इंजीनियर होते हैं, जो कंपनी को संचालित कर रहे हैं, जो दिमाग एक्टिव रखते हैं, वो ये होते हैं बच्चों। और जो इनके ऊपर कोडिंग करते हैं, कोडिंग करते हैं कि ठीक है ऐसे ऐसे मेरे को बनाना है, यही तो आपका स्कीमा तैयार करते हैं ना कि ये होगा, इसमें ये ये कॉलम दे देंगे, एक ये दे देंगे, इसकी प्राइमरी की ये बना देंगे, इसकी प्राइमरी की ये बना देंगे, इनमें फॉरेन की से ऐसे रिलेशन बना देंगे। बच्चों ये जो डिजाइन करता है ना, वो डिजाइनर। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे देता हूँ, घर का जो मालिक होता है ना बच्चों, वो dbms है। किसको अलाउ करेगा, किसको अलाउ नहीं करेगा, वो सब dbms है। घर का जो कंस्ट्रक्शन स्कीमा तैयार करता है वो आपका डिजाइनर है, और जो घर बनाता है मिस्त्री, वो आपका इंटरफेस है।
बहुत सारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर इंटरफेस डिजाइनर होते हैं और बहुत सारे जो अच्छी पोजीशन पे पहुंच जाता है, पंद्रह बीस साल का एक्सपीरियंस हो जाता है, तो बच्चों वो केवल कागज कागज के ऊपर ही डिजाइन करते हैं, उनको बोलते हैं डिजाइनर। मेरे हिसाब से इन तीनों में अंतर आ गया होगा। जब आप बच्चों किसी कंपनी में जाओगे तो आप इंटरफेस से ही स्टार्ट करोगे, इंटरफेस सॉफ्टवेयर से ही आप स्टार्टिंग करोगे, क्योंकि आपको नहीं पता, आप इतने नहीं सोच पाते हो क्या रखना है क्या नहीं रखना पाते हैं। लेकिन जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस होगा, चार पाँच साल का एक्सपीरियंस होगा, फिर आप डिजाइनर पे आ जाओगे, इस तरीके से आपका काम चलेगा। इन तीनों चीज़ में अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो बताइए। इंटरफेस यानी किसी ने एप्लीकेशन डेवलप की होगी, डिजाइनर मतलब किसी ने किसी कोचिंग का database तैयार किया होगा, और dbms इसका मतलब किसके थ्रू वो काम हो रहा है, यानी कौन ऐसा सर्वर है जो डेटा उठा उठा के पहुंचा रहा है, वो आपका क्या हो जाएगा dbms. क्लियर बच्चों? अब अपने क्वेश्चन के ऊपर आइए। यहाँ पर बच्चों एक एप्लीकेशन है, यहाँ पर भी एप्लीकेशन है। यहाँ टिकट बुक कराते हैं तो database सर्वर के पास जाता है डायरेक्ट। ये सर्वर क्या क्या हो सकता है? माई एसक्यूएल हो सकता है, क्लियर एसक्यूएल सर्वर हो सकता है, डीबी टू हो सकता है। क्लियर? ऐसा कोई सर्वर है, यहाँ पर आपने डाला और ये क्या है बच्चों? इंटरफेस, ये इंटरफेस है, इंटरफेस से डायरेक्ट यहाँ चला गया। अब बच्चों क्या आया, उसकी कैलकुलेशन, उसकी प्रोसेसिंग कौन कर रहा है? database सर्वर ही कर रहा है। आपने क्या डाला क्या नहीं डाला उसकी प्रोसेसिंग, मतलब क्लाइंट डायरेक्टली database से क्या हो रहा है, लिंक हो रहा है। समझ में आ गया मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? ये जो आर्किटेक्चर थे घर में यूज नहीं कर सकते थे क्योंकि सिक्योरिटी प्रॉब्लम हो जाती थी। तो बच्चों क्या होता है, इन सभी एम्प्लॉयज को, मान लो यहाँ पर कोई स्टेशन मास्टर बैठा है, इस स्टेशन मास्टर का यूजर आईडी पासवर्ड होगा, यूजर आईडी पासवर्ड से वो लॉगिन करेगा, उस इंटरफेस में लॉगिन करेगा, लॉगिन करके वो टिकट बुक करेगा, वो टिकट यहाँ पर जाएगा, क्या चाहिए वो प्रोसेसिंग कौन करता है, सर्वर ही करता है। मतलब सर्वर को ही प्रोसेसिंग करनी पड़ती है, ये लोग डायरेक्ट इससे इंटरेक्ट हो जाते हैं, मतलब बाहर के लोग डायरेक्टली सर्वर से इंटरेक्ट हो जाते हैं, बाहर के लोग डायरेक्टली सर्वर से इंटरेक्ट हो जाते हैं, या सिक्योरिटी की प्रॉब्लम आ गई, सिक्योरिटी की प्रॉब्लम आ गई, सिक्योरिटी लो होती है। दूसरी बात, आपको सबको पता है कि मान लो इसका टाइम मैंने कर दिया सुबह छः बजे से शाम को छः बजे तक, सुबह छः से शाम को छः ही टिकट बुक होगा, उसके बाद नहीं होगा। बच्चों स्केल एबिलिटी की प्रॉब्लम आ गई, स्केल स्केल कम हो गई, स्केल एबिलिटी की प्रॉब्लम आ गई, किसके अंदर आ गई, किसके अंदर आ गई, समझ में आ गया होगा, टू टीयर dbms के अंदर। आजकल ये यूज नहीं आता, आजकल यही आता है, आता है ये भी आता है, ये भी आता है, दोनों तरीके के आ रहा है, लेकिन ज़्यादा यही आ रहा है। क्लियर बच्चों? अब यहाँ पर आ जाइए, स्केलेबिलिटी की प्रॉब्लम आ गई क्योंकि लोग कम, क्योंकि लाइन में लगेंगे, पूरे उदयपुर में दो ही जगह काउंटर है, एक वहाँ एक यहाँ, तो बच्चों स्केलेबिलिटी की प्रॉब्लम आ गई। और किसकी प्रॉब्लम आ गई सर? सिक्योरिटी की प्रॉब्लम आ गई।
क्लियर बच्चों? अब क्या होता है, यहाँ पर देखो ये DBMS सर्वर आपका, जैसे माई एसक्यूएल है, क्लियर है, एसक्यूएल सर्वर है, जो भी है वो ये सर्वर है। यहाँ पर आपके वही क्लाइंट है, लेकिन ये क्लाइंट इतने ज़्यादा बढ़ गए, मैं भी क्लाइंट हूँ, आप भी क्लाइंट हो, और बहुत सारे क्लाइंट हैं। ये क्या करते हैं, एप्लीकेशन को यूज कर रहे हैं। वो एप्लीकेशन कौन सी है, आईआरसीटीसी। क्लियर बच्चों? तो यहाँ से जो भी कमांड आएगी, इनको पता नहीं, इनको पता नहीं सर्वर से कैसे, ये डायरेक्टली सर्वर से, ये डायरेक्टली सर्वर से कॉन्टेक्ट कर रहे हैं, प्रोसेसिंग सर्वर ही करवा रहा है। यहाँ पर सर्वर को पका पकाया मिल रहा है बच्चों। यहाँ से टिकट बुक किया तो प्रोसेसिंग यही हो जाती है, कहाँ पर, एप्लीकेशन सर्वर पे, और बस यहाँ से डेटा उठा के दे दिया जाता है। बच्चों सिक्योरिटी की यहाँ पर प्रॉब्लम थी, इसलिए क्लाइंट कुछ फिक्स जगह पे बना दिए गए। यहाँ सिक्योरिटी की प्रॉब्लम नहीं है, क्यों? क्योंकि ये डायरेक्टली इससे कॉन्टैक्ट कर ही नहीं पाता है, केवल एप्लीकेशन लेयर से ही, या जिसको बिजनेस लेयर कहते हैं उसी से कॉन्टैक्ट कर पाता है। यहाँ पर सिक्योरिटी की प्रॉब्लम हल हो गई बच्चों। ये मेरे हाथ में आ जाता ना बच्चों, मैं कुछ भी कर देता यहाँ पर, क्लियर। लेकिन ये मेरे हाथ में आ ही नहीं सकता, क्योंकि बीच में एक लेयर और आ गई, जैसे आईआरसीटीसी की एप्लीकेशन है, कोई भी एप्लीकेशन, जब से आपके एंड्रॉइड मोबाइल आए आप सबको पता है एप्लीकेशन के थ्रू ही आप पहुंच पाते हो, आपकी पहुंच सर्वर तक डायरेक्ट होती नहीं है। आप ये हो, यहाँ से आप एप्लीकेशन, एप्लीकेशन फिर सर्वर के पास जा रही है, और इस एप्लीकेशन का कंट्रोल आपके हाथ में नहीं है बच्चों, इस एप्लीकेशन का कंट्रोल आपके हाथ में नहीं है। क्लियर हो गया होगा। एप्लीकेशन में आप कुछ भी नहीं कर सकते, केवल इसको यूज कर सकते हो। तो बच्चों याद रखना, इससे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट नहीं हो पाता है, तो थ्री टायर DBMS ज़्यादा सिक्योर है। और याद रखना, या बीच में एप्लीकेशन लेयर है, बिजनेस लेयर आती है, यहाँ पर क्लाइंट डायरेक्टली DBMS सर्वर से कॉन्टैक्ट कर लेता है। क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आठ से दस क्वेश्चन बने इस पॉइंट में से। सुनो, टीयर टू में क्या प्रॉब्लम थी? टीयर टू में थी सिक्योरिटी लो थी। टीयर टू के अंदर क्या प्रॉब्लम थी? स्केलेबिलिटी कम थी। प्रॉफिट क्या था? मेंटेनेंस बहुत कम थी, मेंटेनेंस बहुत कम करना पड़ा। क्लियर बच्चों? यहाँ पर क्या है, यहाँ एप्लीकेशन लेयर और आ गई, बिजनेस लेयर और आ गई, इसलिए कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ गई। प्रॉफिट क्या हुआ? सिक्योरिटी बढ़ गई। और प्रॉफिट क्या हुआ? स्केलेबिलिटी बढ़ गई। और नुकसान क्या हुआ? मेंटेनेंस भी बढ़ गई। लेकिन मेंटेनेंस ज़्यादा इश्यू नहीं है आज के ज़माने में, मेरे हिसाब से पूरा क्लियर हो गया होगा। थ्री टीयर और टू टीयर DBMS में क्या अंतर है। क्लियर बच्चों? आप जो घर से टिकट बुक करते हो किसके अंदर करते हो? Three tier DBMS. Railway station पे जाके जो टिकट बुक हो रहा है वो टू टीयर DBMS. क्या टू टीयर DBMS में क्लाइंट सर्वर से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर पाता है? बिल्कुल कर पाता है। क्या टू टीयर DBMS में सर्वर ही प्रोसेसिंग करता है? बिल्कुल करता है। क्या थ्री टीयर DBMS में जो भी क्लाइंट से रिक्वेस्ट आती है उसकी प्रोसेसिंग सर्वर करता है? नहीं करता, उसकी प्रोसेसिंग एप्लीकेशन लेयर करती है या बिजनेस लेयर करती है या ऐप करता है। एप्लीकेशन लेयर मतलब ऐप, उसकी प्रोसेसिंग ऐप करता है। DBMS से तो केवल डेटा उठाया जाता है और दिया जाता है, प्रोसेसिंग का काम वहाँ नहीं होता है। थ्री टीयर बेस्ट है, क्यों बेस्ट है? क्योंकि स्केलेबिलिटी बढ़ गई है, सिक्योरिटी भी सिक्योरिटी, सिक्योरिटी भी बढ़ गई है। यहाँ पर सिक्योरिटी लो है क्योंकि क्लाइंट डायरेक्टली DBMS सर्वर से कांटेक्ट कर पा रहा है। अगर यहाँ तक कोई दिक्कत हो तो बोलिए। हाँ जी, ये पॉइंट क्लियर है क्या? टू टीयर और थ्री टीयर में क्या अंतर? टू टीयर DBMS और थ्री टीयर DBMS में क्या अंतर है? सर स्केल एबिलिटी एग्जैक्टली होता क्या है? अच्छा एक बार बताइए, पहले जो लोग लाइन में लगते थे, स्केल एबिलिटी का क्या मतलब है वो मैं आपको समझा रहा हूँ। एक मिनट रुकना बच्चों, फोन आ रहा।
हाँ जी बच्चों, थोड़ी दिक्कत हो गई थी। अच्छा, यहाँ तक समझ में आ गया होगा टू टीयर में क्या होता है और थ्री टीयर में क्या होता है। लंबी क्लास इसलिए ले रहा हूँ मैं ताकि आपका पूरा कोर्स जनवरी तक कवर हो जाए, ठीक है। फिर आपके पेपर स्टार्ट कर दूंगा मैं। रीजनिंग भी मेरे को ही करानी है आपकी। क्या कह रहे हो सर, स्केलेबिलिटी का एग्जैक्टली मतलब क्या है? देखो, स्केल एबिलिटी का मतलब होता है, मान लीजिए एक तो मैं पचास लोगों को हैंडल कर रहा हूँ और एक ऑनलाइन क्लासेज में मैं पाँच हज़ार लोगों को पढ़ा रहा हूँ। आप बताइए स्केलेबिलिटी बढ़ गई, स्केल एबिलिटी, स्केल मतलब स्केल, कितनी स्केल पे वो लोगों को हैंडल कर रहा है। तो कॉमन सी बात है, थ्री टीयर में सबके पास अपने अपने मोबाइल है, अपने अपने मोबाइल से टिकट बुक कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। स्केल एबिलिटी बढ़ गई, लेकिन बच्चों यहाँ पर स्केल एबिलिटी कम है। क्लियर? क्यों? क्योंकि यहाँ तो आपकी लोकेशन फिक्स थी, वहीं जाके आपको टिकट बुक कराना है। ये आज से पाँच छः साल पहले ऐसे ही होता था, अगर आपको पता है तो। आजकल बच्चों एप्लीकेशन का जमाना है, एप्लीकेशन पे जाइए, एप्लीकेशन बिजनेस लेयर मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। हाँ जी, हाँ जी, जिसने पूछा था स्केलेबिलिटी क्या होता है, समझ में आ जाना चाहिए, समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। तो ये पूरी पीडीएफ आपको मिल जाएगी बच्चों, ये सब मैंने बनाई है तो बार बार लिखने की जरूरत नहीं पड़े, टाइम वेस्ट नहीं हो। अगर आपके कोई पॉइंट, हाँ सिक्योरिटी यहाँ ही है क्योंकि आप डायरेक्ट इससे कॉन्टैक्ट कर ही नहीं पा रहे, स्केलेबिलिटी भी यहाँ ही है, तो फिर यह नुकसान क्या है? या मेंटेनेंस का नुकसान है क्योंकि आपने एक चीज़ और बढ़ा दी है। क्लियर? क्लियर है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो मैंने अभी समझाया था कि एक होता है इंटरफेस डिजाइनर, एक होता है डिजाइन database डिजाइनर और एक होता है आपका database सर्वर। तो ये database सर्वर होता है जो डायरेक्टली आपके किससे, आपके हार्ड डिस्क से रिलेटेड होता है। क्लियर? यह आपका डिजाइन है कि किस तरीके से आपकी प्रोग्रामिंग करनी है, और ये प्रोग्रामिंग करने वाले लोग ये प्रोग्रामिंग करते हैं, ये बताते हैं प्रोग्रामिंग कैसी करनी है। ये सर्वर है जो डायरेक्ट हार्ड डिस्क से डेटा उठाता है। क्लियर बच्चों? नेक्स्ट, जवाब नहीं आ रहा बच्चों, क्या क्लियर है या नहीं है ये भी पता नहीं चल रहा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्पीड थोड़ी कम लग रही है क्या? बढ़ा दूं थोड़ी? ठीक है, थोड़ी सी बढ़ा देता हूँ। स्कीमा क्या होता है अभी मैंने समझा दिया, ये क्वेश्चन आ चुका है। क्वेश्चन आया था व्हाट इज स्कीमा, तो logical representation of data is called schema. Logical representation of data is called schema. मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। स्कीमा में क्या होता है ये मैंने पहले ही बता दिया। उसमें क्या होता है, एट्रीब्यूट्स होते हैं, एट्रीब्यूट्स होता है, जो खाका होता है ना उसी को स्कीमा कहते हैं। क्लियर? ये जो खाका बनता है, क्लियर, इसमें जैसे रोल नंबर है, स्टूडेंट नेम है, स्टूडेंट नेम है और स्टूडेंट एड्रेस है, यही स्कीमा है। ये स्कीमा नहीं है बच्चों, ये स्कीमा नहीं है, तो एंट्री है इसकी, टपल्स की एंट्री है, स्कीमा ये है। क्लियर? इस टेबल का कोई नाम होगा, ये सब स्कीमा है। चलिए अपन आगे बढ़ते हैं। स्कीमा क्या होता है? लॉजिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। अब बच्चों एक बार इस इसको देखिए आप, आपको पूरा मैं समझा रहा हूँ, अब तक जो मैंने पढ़ाया उसको मैं पूरा समझा रहा हूँ, अब तक जो मैंने पढ़ाया उसको मैं पूरा समझा रहा हूँ। ध्यान देना, अच्छे तरीके से ध्यान देना। बहुत सारे क्वेश्चन इस पॉइंट से बन सकते हैं। लगभग पाँच से छः चैप्टर आज मैं आपके कंप्लीट करवा रहा हूँ dbms के। और बच्चों कुछ भी नहीं है, इतनी भयंकर थ्योरी भरी होती है dbms में, आज तक टीचर लोग के भी ये समझ में नहीं आया dbms होता क्या है। अगर तुम्हारे बिल्कुल क्लियर है, बिल्कुल क्लियर, तो एग्जाम्पल दिमाग में रखना। अरे सर ने बताया था वहाँ जाके टिकट कराओ, ये घर से टिकट करो, ये थ्री टीयर है, वो टू टीयर है। सर ने बताया था इतनी बड़ी फाइल आ गई, कोई काम की तो है नहीं, केवल इतनी ही है फाइल सिस्टम की प्रॉब्लम है। क्लियर? तो कॉन्करेंसी क्या होती है सर ने बताया था, चार तरीके की होती है, रीड रीड होती है, रीड राइट होती है, राइट रीड होती है, राइट राइट होती है। कौन सा काम एक साथ कर सकते हो, रीड रीड कर सकते हो, तो फिर उसको मैनेज कौन करता है, dbms करता है, सबके बीच में थोड़ा थोड़ा खेप कर देता है। क्लियर था कि ओवरलैपिंग डेटा नहीं हो। रिडंडेंसी किसमें, फाइल सिस्टम में बहुत होती है, dbms में बहुत कम होती है, क्योंकि dbms प्राइमरी की के हिसाब से चलता है। तो जैसे ही एक जैसे ही रोल नंबर दो सेम आए तो वो एक ही ले लेता है उसको। इस तरीके से अपन चलते हैं। क्लियर? नेक्स्ट, सबके एग्जाम्पल फिक्स है। यहाँ पर आइए, फिर मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, समझना। अभी जो पढ़ाया आपको सबको पता है, ये database है, ये डिस्क है। डिस्क में डेटा कैसे सेव होता है, फाइल के रूप में सेव होते हैं। ये फिजिकल स्कीमा है, फिजिकल स्कीमा है, ये फिजिकल स्कीमा है, ये कंसेप्चुअल स्कीमा है, और यहाँ पर इंटरफेस होता है। ये मैंने समझा दिया। अब ये इंटरफेस, ये तीन इंटरफेस क्यों बनाए? हो सकता है ये स्टूडेंट, स्टूडेंट को ये दिख रहा है, हो सकता है टीचर को ये दिख रहा है, हो सकता है डीन को ये दिख रहा है। क्लियर बच्चों, ये तीन अलग अलग इंटरफेस हो गए, एक स्टूडेंट का इंटरफेस, एक टीचर का इंटरफेस और एक डीन का इंटरफेस। जो अपन देखते हैं ना बच्चों वो चीज़, मान लो आप एप्लीकेशन में देख रहे हो तो एप्लीकेशन में भी तीन इंटरफेस है। Ambika Classes के इंटरफेस में एक तो आपको मिला, उसको ये बोलते हैं स्टूडेंट इंटरफेस, एक हम लोगों को मिला उसको बोलते हैं टीचर इंटरफेस, और एक अंबिका मैडम के पास है तो वो है बच्चों एडमिनिस्ट्रेटर का इंटरफेस। तो तीन इंटरफेस है, ये लीजिए। अब डीन क्या करता है वो आप नहीं देख सकते, टीचर क्या करता है वो आप नहीं देख सकते, स्टूडेंट क्या करता है वो ये लोग नहीं देख सकते। ठीक है बच्चों, यहां से वो एप्लीकेशन कोई भी चीज है वो कंसेप्चुअल स्कीमा समझ में आ गया होगा, इसको बोलते हैं अपन कंसेप्चुअल स्कीमा, मतलब आपकी सॉफ्टवेयर, आपका सॉफ्टवेयर है, आपकी एप्लीकेशन, ये तो आपका व्यू है, इसको बोलते हैं व्यू लेवल। यह आपका ऐप है, ऐप मतलब कंसेप्चुअल, समझ में आ गया होगा, कंसेप्चुअल एंड लॉजिकल, इसको अपन ऐप बोल सकते हैं, ऐप एप्लीकेशन। और बच्चों ये पूरा का पूरा आपका DBMS सर्वर है, ये आपका DBMS सर्वर है। क्लियर बच्चों? अब बच्चों अब कोई ये पूछे हार्ड डिस्क से डेटा कौन उठाता है, तो फिजिकल स्कीमा में जाता है, स्कीमा से कंसेप्चुअल में जाता है, और कंसेप्चुअल से उनके एक्सटर्नल व्यूज पे जाता है। अब सुनो, एक क्वेश्चन आता है, यूजर कहाँ काम करता है? यूजर लेवल पे। एप्लीकेशन कहाँ काम करती है? कंसेप्चुअल लेवल पे। और टेबल कहाँ काम करती है? फिजिकल लेवल पे। <clears throat> क्लियर बच्चों? कितने व्यूज होते हैं? तीन। एक तो आपकी हार्ड डिस्क की टेबल होती है, एक उस टेबल को लेने वाला सॉफ्टवेयर होता है जो उस टेबल से कॉन्टैक्ट करता है, वो आपकी एप्लीकेशन होती है। आपकी एप्लीकेशन क्या करती है? उस टेबल से कॉन्टैक्ट करती है। और एक एप्लीकेशन क्या व्यू देती है, ये व्यू लेवल होता है, ये कंसेप्चुअल लेवल होता है, ये फिजिकल लेवल होता है। ये सब कुछ मैं पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन मैंने आपको समझाया कि व्यूज क्या होते हैं। तो व्यूज कितने तरीके के होते हैं? एक तो कंसेप्चुअल व्यू होता है, एक फिजिकल व्यू होता है, एक यूजर व्यू होता है। यूजर यहाँ काम करता है, ये अलग अलग स्कीमा क्यों बनाए? सबके अलग अलग स्कीमा होते हैं, ये सब एप्लीकेशन से ही के पास ही जाते हैं। डीन हो तो भी एप्लीकेशन को भेजेगा, टीचर है तो भी एप्लीकेशन को भेजेगा, स्टूडेंट है तो भी एप्लीकेशन को भेजेगा। एप्लीकेशन उसके ऊपर प्रोसेसिंग करेगी, फिर वो प्रोसेसिंग से बना बनाया मटेरियल यहाँ पर पहुंचेगा। और बस इसको ये चाहिए कि इस रो नंबर का डेटा चाहिए, इस रो नंबर का डेटा चाहिए, तो वो टेबल से उठाएगा और डायरेक्टली डेटा सर्वर भेज देगा। मेरे हिसाब से पूरा क्लियर हो जाना चाहिए। अगर वो ये बोले कि इन दोनों के बीच ये एक्सटर्नल व्यू होता है, क्या होता है? एक्सटर्नल व्यू। और इन दोनों के बीच में क्या होता है? इंटरनल व्यू। याद रखना, क्योंकि ये इंटरनल पार्ट में हो रहा है इसलिए इसको इंटरनल व्यू भी कहते हैं, इंटरनल व्यू।
और ये एक्सटर्नल पार्ट में हो रहा है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? एक्सटर्नल व्यू। एक्सटर्नल क्यों कहते हैं? क्योंकि यूजर डायरेक्टली देख पा रहा है। इसको एक्सटर्नल व्यू कहते हैं, इसको इंटरनल व्यू कहते हैं, इसको यूजर व्यू कहते हैं, इसको कंसेप्चुअल कहते हैं, इसको फिजिकल कहते हैं। कोई आपसे पूछे टेबल किसमें आती है, याद रखना टेबल इसमें आती है। कोई पूछे एप्लीकेशन किसमें आती है, एप्लीकेशन में मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर भी पूछ सकता है, एप्लीकेशन भी पूछ सकता है, सॉफ्टवेयर वर्ड जो भी आए ना, याद रखना सॉफ्टवेयर वर्ड सॉफ्टवेयर भी पूछ सकता है। तो सॉफ्टवेयर किसके अंदर आता है? तो सॉफ्टवेयर आता है कंसेप्चुअल लेवल में। एप्लीकेशन बोल दे, सॉफ्टवेयर बोल दे, एमएस बोल दे, ये डीबी बोल दे, टेबल बोल दे, रिलेशन बोल दे, याद रखना वो सब किसमें आता है? फिजिकल। ये सब एक ही है, पर्यायवाची बोलते हैं इनको। और व्यू लेवल बोल दे, यूजर लेवल बोल दे, याद रखना यूजर लेवल या एक्सटर्नल व्यू बोल दे, ये हो जाएगा। क्लियर बच्चों? अगर इसमें कोई डाउट हो तो बोलिए। ये आपका पूरा dbms है जो बोर्ड के ऊपर दिखाई दे रहा है। अब तक बच्चों मैंने क्या क्या बता दिया, अब तक मैंने ये बता दिया dbms होता क्या है, व्यूज क्या होते हैं, एप्लीकेशन कहाँ होती है, एप्लीकेशन इंटरमीडिएट का काम करती है यूजर और database के बीच में। database टेबल होती है, हार्ड डिस्क में होती है, रिलेशन कहते हैं, टेबल कहते हैं। क्लियर? एमएस क्या होता है? सॉफ्टवेयर के एमएस को एप्लीकेशन भी बोल सकते हैं, सॉफ्टवेयर भी बोल सकते हैं। क्लियर बच्चों? क्लियर हो जाना चाहिए। हाँ जी, हाँ sir, yes sir, yes sir, yes sir. External view क्या है? जहाँ यूजर बैठा है वो एक्सटर्नल व्यू है, यूजर देख पा रहा है वो एक्सटर्नल व्यू है। इंटरनल क्या है? मेरे पेट में क्या क्या चल रहा है अंदर, वो इंटरनल व्यू है। जो मैं देख पा रहा हूँ वो एक्सटर्नल व्यू है। क्लियर बच्चों? यूजर कहाँ होता है? तो यूजर बाहर होता है, ये इंटरनल है। डिस्क हार्ड डिस्क में होती है। क्लियर? ठीक। हम्म, नितेश परमार, यस सर, ठीक है, अभी तक क्लियर हो गया होगा नितेश, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब थोड़ा सा अपन आगे बढ़ते हैं, समझना बच्चों। फिर मैंने जितना भी मैंने पढ़ा है उसको फिर वापस लिया मैंने। अभी तक तो मैंने व्यूज बताए, अब मैं डिपेंडेंसी बता रहा हूँ। इंडिपेंडेंसी, डिपेंडेंसी क्या होती है, तो देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है समझना। यहाँ से क्वेश्चन आएगा, हर जगह से एक एक क्वेश्चन तो फिक्स मान के चलिए। तो समझना, एक होता है व्यू लेवल जहाँ पर यूजर बैठ के देखता है, एक कंसेप्चुअल लेवल होता है, एक फिजिकल लेवल होता है। चलो टेबल कहाँ बनती है? Physical level. रिलेशन कहाँ होता है? Physical level. क्लियर बच्चों? डेटा कहाँ होता है? Physical level. मैनेज कौन करता है? Conceptual level. सॉफ्टवेयर कहाँ होता है? Conceptual level. एमएस कहाँ होता है? Conceptual level. एप्लीकेशन कहाँ होती है? Conceptual level. यूजर कहाँ होता है? यूजर कहाँ होता है? यूजर होता है व्यू लेवल। क्लियर? अब एक बात बताइए, यहाँ पर बहुत सारे यूजर हैं, यहाँ पर टेबल बन चुकी है फिजिकल लेवल के अंदर। इसके अंदर कितने टपल्स है? मान लीजिए इसके अंदर टपल है पचास। पचास में से मान लो इसके लिए अलाउ कर दिया पंद्रह टपल देख सकता है, इसके लिए अलाउ कर दिया दस टपल। ये कौन है? स्टूडेंट है। ये कौन है? टीचर है। और ये कौन है? डीन है। इसके लिए अलाउ कर दिया कि पचास के पचास टपल देख सकता है।
अब बच्चों एक बार बताइए, कल अपन को ये करना है कि जो डीन है वो एक टप्पन नहीं देख सकता, डीन एक टप्पन नहीं देख सकता, तो बच्चों इसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है आपको, इसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है। आपको किसमें चेंज करने की जरूरत है? आपको केवल याद रखना, ये तो व्यू लेवल है, ये आपके स्कीमा है, तो आपको केवल यहाँ और यहाँ ही चेंज करने की जरूरत है। क्यों चेंज करने की जरूरत है? एक तो एप्लीकेशन में चेंज करने की जरूरत है आपको, और एक आपके सॉफ्टवेयर में चेंज करने की जरूरत है। टेबल को क्यों चेंज करें? मतलब logical data independence. Logical data independence का मतलब ये हो गया कि बच्चों आपको इंटरफेस में चेंज करना है बस। लॉजिकल डेटा इंटरफेस का मतलब क्या होता है? लॉजिकल डेटा इंटरफेस इनके बीच में होता है, और इसका क्या मतलब है समझने की कोशिश करना। मान लो मैं यूजर हूं, मेरे को पंद्रह कॉलम दिख रहे हैं, पंद्रह एट्रीब्यूट्स दिख रहे हैं, मैं चाहता हूं मेरे को सोलह एट्रीब्यूट्स दिखे, तो बच्चों मेरे मेरे जो स्कीमा है उसमें चेंज करो आप, मेरे स्कीमा में चेंज करो कि मेरे को कितना एट्रीब्यूट्स दिख रहे हैं, मेरे स्कीमा में चेंज करो, टेबल को जाके क्यों चेंज करते हो? क्लियर बच्चों, मैं क्या बताना चाह रहा हूँ समझ में आ गया होगा। अब बच्चों मान लो कोई कहे कि सर टेबल में एक कॉलम और बढ़ा रहा हूं मैं, एक कॉलम और बढ़ा रहा हूं, बढ़ा दो, यहाँ क्यों चेंज करते हो? अगर वो ये कहे नहीं सर वो एक कॉलम बढ़ा वो डीन को दिखना चाहिए, तो मैं यहाँ भी चेंज करूंगा और यहाँ पर भी चेंज करूंगा। यहाँ क्या कर रहे हो उसको कोई मतलब नहीं। एक बार बताइए गूगल ने क्या क्या चेंज किया, गूगल ने क्या क्या चेंज किया, गूगल ने क्या क्या चेंज किया, वो आपकी पर्टिकुलर एप्लीकेशन से कोई मतलब नहीं। चलो आईआरसीटीसी का देख लेते हैं। आईआरसीटीसी के सर्वर पे क्या हो रहा है, सर्वर पे क्या हो रहा है, आपके एप्लीकेशन आईआरसीटीसी एप्लीकेशन को कोई मतलब नहीं। क्लियर है बच्चों, मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा, सब चीज अलग अलग है। इन दोनों के बीच में लॉजिकल डेटा इंडिपेंडेंस है और इन दोनों के बीच में फिजिकल डेटा इंडिपेंडेंस है। अभी फिजिकल और लॉजिकल क्या होता है तो समझना। फिजिकल डेटा में जो चेंज कर रहे हो उसको इससे कोई मतलब नहीं है, इन दोनों को उससे कोई मतलब नहीं है। और अगर आप सॉफ्टवेयर में कोई चेंज कर रहे हो स्कीमा से तो उसको फिजिकल से कोई मतलब नहीं है। डिपेंडेंसी इंडिपेंडेंसी दो तरीके की होती है। अच्छा एप्लीकेशन में एक बार बताओ, इससे पहले चलता था फाइल सिस्टम, फाइल सिस्टम में ऐसा नहीं होता था, वहां तो डेटा बदलते ही सब कुछ बदल जाता था। यहाँ पर ऐसा नहीं है, टेबल को आप अलग इंप्रूवमेंट कर सकते हो, सॉफ्टवेयर को आप अलग इंप्रूवमेंट कर सकते हो, स्कीमा को आप अलग इंप्रूवमेंट कर सकते हो। Schema, software, schema, software, user conceptual, user conceptual, software, MS, इनको सबको इंडिविजुअल चेंज कर सकते हो। क्लियर? इसको बोलते हैं लॉजिकल। लॉजिकल मतलब सॉफ्टवेयर को अलग और फिजिकल, फिजिकल मतलब टेबल, टेबल को अलग। दो वर्ड मैंने दिए हैं। लॉजिकल इंडिपेंडेंस क्या होती है? लॉजिकल इंडिपेंडेंस का मतलब है सॉफ्टवेयर को आप चेंज कर सकते हो बिना टेबल को चेंज किए।
फिजिकल इंडिपेंडेंस का मतलब क्या है कि आप टेबल को चेंज कर सकते हो बिना सॉफ्टवेयर को चेंज किए। क्लियर बच्चों, ये सब समझ में आ गया होगा। अगर ये क्लियर है तो बताइए, आगे बढ़ रहा हूँ। ये सब कुछ मैं पहले बता चुका हूँ, बस दो वर्ड नहीं आए। इंडिपेंडेंस, इंडिपेंडेंस का मतलब डिपेंडेंसी नहीं है, डिपेंडेंसी नहीं है। फिजिकल इंडिपेंडेंस का मतलब क्या है कि आप टेबल को चेंज कर सकते, फिजिकल टेबल को चेंज कर सकते हो बिना स्कीमा को चेंज किए, बिना सॉफ्टवेयर को चेंज किए। और अगर सॉफ्टवेयर को चेंज कर रहे हो आप तो आपको टेबल को चेंज करने की जरूरत नहीं है, और अगर आप टेबल को चेंज कर रहे हो तो आपको सॉफ्टवेयर को चेंज करने की जरूरत नहीं। हाँ जी, ये दो वर्ड आए थे, लॉजिकल मतलब सॉफ्टवेयर में चेंज, फिजिकल मतलब टेबल में चेंज। क्लियर? नेक्स्ट, फिर अपन आगे बढ़ते हैं। What is की, की का कंसेप्ट भी मैं आपको समझा देता हूँ बच्चों। चार चैप्टर के लिए मैंने बोला था चार से पांच चैप्टर में खत्म करवा दूंगा, तो मैंने पहला चैप्टर खत्म कराया। एप्लीकेशन, एप्लीकेशन के बारे में मैंने बताया, मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर के बारे में बताया, यूजर एंड के बारे में मैंने बताया, database के टाइप के बारे में बताया, दो तरीके का database होता है, टीयर टू और टीयर थ्री database होता है, ये सारी चीजें मैं समझा चुका हूँ। अब चलिए आगे करें स्टार्ट। हम्म, ये क्वेश्चन आता है व्हाट इज की, की क्या है? तो की कोई ना कोई एट्रीब्यूट्स होगा। आप बताइए कि ये एक एट्रीब्यूट्स है, ये भी एक एट्रीब्यूट्स है, ये भी एक एट्रीब्यूट्स है, तो इनमें से कोई ना कोई एट्रीब्यूट से की कहलाता है। की बहुत सारे तरीके की होती है, लेकिन जब की वर्ड आए तो याद रखना प्राइमरी की को ही की कहा जाता है। क्लियर बच्चों? की। दूसरा है यूज ऑफ की। तो यूज ऑफ की क्या है बच्चों? यूनिकली आइडेंटिफाई करना। आप सबको पता है की क्यों काम में लेते हैं, database में की काम में आती है, फाइल सिस्टम में तो की काम में आती ही नहीं। और database में की क्यों काम में आती है मैंने पहले ही बता दिया था, क्योंकि अरविंद, जैसे मैंने एंट्री की अरविंद उदयपुर एज है थर्टी टू, अरविंद उदयपुर एज थर्टी टू, तो हो सकता है दोनों अरविंद अलग अलग हो बच्चों, क्योंकि अरविंद उदयपुर में दो रह सकते हैं जिनकी एज बत्तीस हो, अरविंद उदयपुर में दो हो सकते हैं जिनकी एज बत्तीस हो। तो बच्चों ये की नहीं है, इनमें से कोई भी की नहीं है। हो सकता है अरविंद सेम ही हो, हो सकता है अरविंद अलग अलग हो। तो यहाँ पर एक की कॉलम मैं जोड़ देता हूँ, और वो की कॉलम मैंने जोड़ दिया क्या, एस नेम, सिटी और एज। यहाँ पर जोड़ दिया मैंने मोबाइल नंबर। क्या जोड़ दिया बच्चों? Mobile number. आप बताइए आप मेरे को, मोबाइल नंबर सबके अलग अलग ही होंगे। अगर दोनों सेम हो गए तो दोनों लोग एक ही काउंट कर लेता है वो। क्यों? क्योंकि मोबाइल नंबर आपकी की है। की क्या होती है? यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए जो एट्रीब्यूट काम में लिया जाता है उसको की कहते हैं। एक वर्ड का टॉपिक है। की किसको कहते हैं? तो याद रखिए, यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए, यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए जो एट्रीब्यूट्स काम में लिया जाता है। पहली बात तो की क्या होती है? कोई ना कोई एट्रीब्यूट्स होता है।
क्लियर? तो की काम में क्यों लेते हैं कि अलग अलग टपल्स को, टपल्स देखो ये एक टपल है, ये भी एक टपल है, तो दो टपल में डिफरेंस करने के लिए की काम में ली जाती है। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए की क्या क्या हो सकता है। ये क्वेश्चन आ जाता है, अधिकतर आता है, अधिकतर आता है। क्या आधार कार्ड देश के लोगों के लिए आधार कार्ड एक की है क्या? बिल्कुल है। रोल नंबर यूनिवर्सिटी के बच्चों के लिए रोल नंबर एक की है क्या है? किसी संस्था में काम करने वाले लोगों के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर एक की है क्या? यस। गाड़ी चलाने वाले लोगों के लिए गवर्नमेंट की तरफ से जो दिए गए लाइसेंस है वो की है क्या? यस। वोट डालने वाले लोगों के लिए वोटर आईडी एक की है क्या? यस। हिंदुस्तान के प्रत्येक लोगों के लिए जो भी फोन यूज करते हैं उनके लिए फोन नंबर एक की है क्या? यस। अब मैं आपसे पूछता हूँ, यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट का नेम एक की है क्या? नहीं। स्टूडेंट का एड्रेस की है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि दो लोग सेम एड्रेस पे रह सकते हैं। क्लियर बच्चों, समझने की कोशिश करो की क्या होती है। जो यूनिकली आइडेंटिफाई करते हैं उनको की कहते हैं। और की जब भी आए वर्ड, केवल की वर्ड आए सुनना, तो की को आप एक ही वर्ड दे देना, कैंडिडेट की, कैंडिडेट की, बस। प्राइमरी भी नहीं, क्योंकि प्राइमरी में एक शर्त होती है। की वर्ड का मतलब समझ में आ गया होगा कि एक एट्रीब्यूट्स होता है जो यूनिकली आइडेंटिफाई करता है। तो ये सब की है अपने अपने लोकेशन की। फोन नंबर किन की की है, जो फोन यूज करते हैं उनकी की है। एक बाबू पैदा हुआ उसका फोन नंबर की हो सकता है क्या? नहीं। उसके पास मोबाइल कहाँ है? अच्छा, वोटर आईडी किसका की है? जो वोट देते हैं उन लोगों में की है, क्योंकि वोटर आईडी नंबर सबका अलग अलग है। याद रखना कि हर एक संस्था के लिए बनती है, ऐसे नहीं कि ठीक है, ऐसे नहीं, सभी संस्था के लिए। ये टेबल है आधार कार्ड, आधार कार्ड किसका, आधार कार्ड किसका, जितने भी लोग हैं, लेकिन बहुत सारे लोग बाहर से आ गए उनके लिए की नहीं हो सकता आधार कार्ड। समझो क्वेश्चन को ढंग से पढ़ो, किसके लिए वो की हो सकती है, किसके लिए वो की नहीं हो सकती, उस संस्था के ऊपर डिपेंडेंट है, उस रियल सिचुएशन के ऊपर वो डिपेंडेंट है। आप बताओ यूनिवर्सिटी के लिए रोल नंबर की हो सकती है कि? यस। वाहन पंजीकरण जिन्होंने करवाया उन लोगों के लिए जो वाहन चलाते हैं उनके लिए लाइसेंस नंबर की हो सकती है क्या? यस। की मतलब कैंडिडेट की। अब बच्चों मैं आपको कुछ छोटी छोटी बातें बता रहा हूं, समझना। यहां पर आ जाइए, इसी के लिए अपन बात कर लेते हैं। ये स्टूडेंट है अरविंद उदयपुर, एज 32, ये स्टूडेंट है। स्टूडेंट के लिए आधार कार्ड की हो सकता है क्या? आधार कार्ड हो सकता है, मेरे हिसाब से हो सकता है। रोल नंबर की का मतलब कैंडिडेट की, कैंडिडेट की, कैंडिडेट की में एक ही वर्ड चलता है, यूनिकली आइडेंटिफाई करेगा या नहीं करेगा? बिल्कुल करेगा। आधार कार्ड यूनिकली आइडेंटिफाई करता है, रोल नंबर करेगा स्टूडेंट के लिए, स्टूडेंट के लिए रजिस्ट्रेशन नंबर करेगा, लाइसेंस नंबर करेगा, वोटर आईडी करेगा, फोन नंबर करेगा।
अब वो अलग मैटर है कि बहुत सारे लोगों का वोटर आईडी नहीं, बहुत सारे लोगों के पास फोन नंबर नहीं, तो फिर उन सब चीजों से छुटकारा पाने के लिए एक नई चीज आती है, वो है प्राइमरी की। बच्चों इन सबको जो भी यूनिकली आइडेंटिफाई करेंगे उन सबको बोलते हैं candidate key set. Candidate key set, candidate key set. ये कैंडिडेट की सेट में छह के छह आ जाएंगे। ये कैंडिडेट की है, सबके ग्रुप भी कैंडिडेट की है, इंडिविजुअल भी कैंडिडेट की है, हाँ सबको ले लेते हैं एक साथ तो भी कैंडिडेट की है, सबको एक साथ ले रहे हैं तो कैंडिडेट की सेट हो जाएगा, तीन को एक साथ ले रहे हैं तो कैंडिडेट की सेट हो जाएगा। कम से कम कितने एट्रीब्यूट चाहिए तो सबको यूनिकली आइडेंटिफाई कर दे, उनको कहते हैं कैंडिडेट की। कैंडिडेट की, कैंडिडेट ये अलग है, वो अलग है, वो अलग है। कैंडिडेट, सब कैंडिडेट अलग अलग है, कैंडिडेट अलग अलग है, सभी कैंडिडेट को यूनिकली आइडेंटिफाई कर दे। अब चाहे उसमें एक एट्रीब्यूट काम आए, चाहे दो आए, चाहे तीन आए, तो वर्ड जोड़ रहा हूं, minimum numbers of attributes, minimum number of attributes, word याद रखना। सभी को मिला के की जरूरत नहीं है, मिनिमम नंबर्स ऑफ एट्रीब्यूट्स जो यूनिकली आइडेंटिफाई कर दे किसी संस्था में काम करने वाले लोगों को, वो उस संस्था की टेबल के लिए कैंडिडेट की है। मेरे हिसाब से लास्ट के जो तीन वर्ड बोले वो क्लियर हो जाने चाहिए। Minimum numbers of attributes, minimum numbers of attributes which uniquely identify, which uniquely identify all the person in an organization. Clear बच्चों? अगर तुम्हारे समझ में आ गया तो बताइए, नहीं तो फिर मैं आगे बढ़ रहा हूँ। ये सभी कैंडिडेट की हो सकती है क्योंकि किसी दो के सेम नहीं हो सकते, यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं। ये पूरा ग्रुप कैंडिडेट की का सेट हो सकता है। कैंडिडेट की में फिर क्या करे तो मिनिमम नंबर्स ऑफ एट्रीब्यूट्स आपको लेके चलना। क्लियर बच्चों? चलिए, हाँ जी, ये क्लियर है क्या कि किसको कहते हैं? कैंडिडेट की को कहते हैं। की का क्या यूज होता है? यूनिकली आइडेंटिफाई करता है। इनमें से मान लो मैं इन इसको कैंडिडेट की बोल देता हूँ, मान लिया सभी स्टूडेंट के हैं, इसको कैंडिडेट की बोल देता हूँ, तो बच्चों जिसको कैंडिडेट की बनाया वो कैंडिडेट है, बाकी ये सब अल्टर की हो जाएगी। अल्टरनेट की, अल्टरनेट की पता है ना, नाम से पता चल रहा है अल्टरनेट। चलो ये यूनिकली आइडेंटिफाई करता है। अगर मान लो इसको नहीं बनाओ तो अल्टरनेट, अपने पास कोई अल्टरनेट है क्या आपके पास? मान लो चार लोग पढ़ा रहे हैं आपको dbms, एक दो तीन चार, तो अरविंद सर नहीं पढ़ाया, अरविंद सर कैंडिडेट की है, अरविंद सर नहीं पढ़ाए तो तीन ऑप्शन और आपके पास, इनको बोलते हैं अपन अल्टरनेट। अल्टरनेट की क्या होता है? की के ग्रुप में से बहुत सारी कैंडिडेट की, कैंडिडेट की सेट में से एक को कैंडिडेट की बनाने के बाद कैंडिडेट की सेट होना चाहिए, याद रखना। इस कैंडिडेट की सेट में नेम, नेम आपका कैंडिडेट की सेट में नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि नेम तो दो के सेम हो सकते हैं। किसकी बात चल रही है? किसकी बात चल रही है? स्टूडेंट की। दो स्टूडेंट के नेम सेम हो सकते हैं, इसलिए नेम कैंडिडेट की सेट में नहीं आएगा। जो कैंडिडेट की सेट में आते हैं उनमें से एक कैंडिडेट की बना दो, उसके अलावा जो भी बच गए उनको क्या बोलते हैं? अल्टरनेट की। मैंने दो डेफिनेशन दे दी, अगर तुम्हारे समझ में आ गई तो। कैंडिडेट की, कैंडिडेट की और कैंडिडेट नहीं होता, कैंडिडेट होता है, C N D I T A T, ठीक है, स्पेलिंग देख लेना। कैंडिडेट की, कैंडिडेट की, कैंडिडेट की और अल्टरनेट की और कैंडिडेट की सेट, ये मैंने समझाने की कोशिश की। कौन सा कैंडिडेट की होगा, कौन सा कैंडिडेट की होगा, कौन सा अल्टरनेट की होगा और कौन कौन से कैंडिडेट की सेट में आएगा, ये तीन चीज समझ लीजिए। क्या सर इसमें पूरी टेबल भी हो सकती है? किसमें, किसमें, किसमें? अगर मान लो इसमें लेते हैं अपन, तो ये ये भी तीनों मिला के भी कैंडिडेट की सेट नहीं बन सकता। क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि देखो दो अलग अलग है, यूनिकली आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे। हाँ, लेकिन अगर मैं यहाँ पर थर्टी थ्री कर दूं तो बच्चों एस नेम और एज दोनों मिलाकर एस नेम नहीं बन सकता, एस नेम कैंडिडेट की नहीं हो सकता, लेकिन एस नेम और एज दोनों मिलाकर कैंडिडेट की बन जाएगा। क्यों? क्योंकि यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं दोनों मिलाकर। क्लियर बच्चों? तो मिनिमम फिर सिटी जोड़ने की जरूरत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि मिनिमम वर्ड बोला है मैंने, मिनिमम वर्ड बोला है, minimum word, minimum numbers of attributes, minimum numbers of attribute. Clear है क्या? क्लियर है क्या ये बताइए, क्लियर है क्या? अरे एक एक मिल जाए तो ठीक है ना, तो दो का ग्रुप बनाएंगे, दो इंडिविजुअल अलग अलग कर दे सबको तो ठीक है, वो कैंडिडेट की हो गया, नहीं करे तो कैंडिडेट की नहीं होगा, फिर तीन लीजिए। अगर वो यूनिकली आइडेंटिफाई, अगर मान लो दो भी कर रहे हैं और तीन भी कर रहे हैं तो दो को पहले प्रायोरिटी देंगे अपन। कैंडिडेट की का क्या मतलब होता है समझ में आ गया बच्चों? ठीक है। अरे बच्चों अगर ये कैंडिडेट की है तो ये तो होगा ही ना, ये तो होगी, तो याद रखना कैंडिडेट की सेट बोल देंगे इसको, कैंडिडेट की इसको ही लेंगे, इसको ही लेंगे। ये कैंडिडेट की है तो क्या ये कैंडिडेट की होगी? बिल्कुल होगी, इसलिए तो मैं बार बार वर्ड यूज कर रहा हूँ, मिनिमम नंबर्स ऑफ एट्रीब्यूट्स। अब एक बार कोई कैंडिडेट की बन गया, उसके साथ दस जोड़ो, बीस जोड़ो, पच्चीस जोड़ो, कुछ भी जोड़ो, हमेशा कैंडिडेट की होगा क्योंकि यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा है, यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहा है कैंडिडेट की। क्या कैंडिडेट की नल हो सकती है? हो सकती है, हो सकता है किसी का रोल नंबर हो ही नहीं, इसलिए तो याद रखना कैंडिडेट की से आगे की बात करेंगे अपन प्राइमरी की। कोई जरूरी है क्या सबके रोल नंबर, रोल नंबर तो चलो है, रोल नंबर तो यूनिवर्सिटी में है भाई, अपन स्टूडेंट की बात करें तो रोल नंबर तो है, लेकिन आधार कार्ड सबका हो ये तो कोई जरूरी नहीं है, रजिस्ट्रेशन सबका हो ये तो कोई जरूरी, लेकिन हाँ यूनिकली आइडेंटिफाई तो कर सकते हैं। नहीं आया समझ। कैंडिडेट की में दो चीज आपको दिमाग में रखनी है। कैंडिडेट की में आपको क्या दिमाग में रखना है? यूनिकली आइडेंटिफाई, यूनिकली आइडेंटिफाई, बस।
है तो यूनिकली आइडेंटिफाई करेंगे क्या? अब मान लो किसी का आधार कार्ड नहीं है तो नहीं है, कोई बात नहीं, यहाँ पर नल कर देंगे, खत्म। आधार कार्ड अगर नहीं है किसी का तो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, कैंडिडेट की तो है, क्योंकि आधार कार्ड यूनिकली आइडेंटिफाई करता है। तो फिर इस प्रॉब्लम को दूर करने के लिए अगर मान लो यहाँ पर कोई बंदा है और उसका आधार कार्ड नहीं है तो फिर वो तो पता ही नहीं चल पाएगा। तो कैंडिडेट की की जगह अपन यूज क्या करता है, प्राइमरी की। प्राइमरी की की एक चीज है समझना, एक तो यूनिक तो होना ही चाहिए, यूनिकली तो होना ही चाहिए, लेकिन नल भी नहीं होना चाहिए, नल नहीं होना चाहिए। इस चीज से छुटकारा पाने के लिए एक बार बताओ, स्टूडेंट में सभी का यूनिक तो होना ही चाहिए। एक बार बताइए, क्या कैंडिडेट की में डुप्लीकेशन चल सकता है? क्या कैंडिडेट की में डुप्लीकेशन चल सकता है? डुप्लीकेशन नहीं चल सकता, क्योंकि वर्ड क्या है, यूनिकली आइडेंटिफाई करना चाहिए। क्या दो लोगों का नाम सेम है तो कैंडिडेट की? नहीं, नहीं हो सकता। क्लियर बच्चों? लेकिन हाँ, आधार नंबर नहीं है तो भी वो कैंडिडेट की तो है, क्योंकि नहीं बना होगा आधार नंबर, जब आएगा, जब यूनिक ही आएगा, यूनिक ही आएगा, इसलिए कैंडिडेट की है। लेकिन याद रखना, प्राइमरी की उसी को बनाया जाएगा। जब दो टेबल में लिंक बनाते हैं तो कैंडिडेट की से नहीं बनता है, किससे बनता है? प्राइमरी की से। कैंडिडेट की का मैंने बहुत देर हो गई बोलते बोलते, अगर अभी भी नहीं समझ में आया तो तुम्हारी प्रॉब्लम है। कैंडिडेट की का मतलब यूनिकली आइडेंटिफाई करना चाहिए, मिनिमम नंबर्स ऑफ एट्रीब्यूट्स लेना है, नहीं मिल रहे हैं तो ग्रुप ऑफ एट्रीब्यूट्स लीजिए। जब जितने numbers of group of attributes मिला के यूनिकली आइडेंटिफाई कर दे तब वो कैंडिडेट की बन जाती है। कैंडिडेट की में नल हो सकता है, क्या हो सकता है? याद रखिए, कोई एंट्री नल रह सकती है, क्या हो सकती है? तो फिर उस बंदे को कैसे पता करेंगे? इसलिए तो मैं कैंडिडेट की काम में नहीं लेता, मैं तो प्राइमरी की काम में लेता हूँ, क्योंकि प्राइमरी की जिसकी भी होगी वो नल हो ही नहीं सकता। क्लियर? चलिए देखो, मैंने एक वर्ड लिया प्राइमरी की, यूनिक और नोट नल होना चाहिए, नोट नल होना चाहिए, यूनिक और नोट नल होना चाहिए। एक बार बताओ, स्टूडेंट के लिए फोन नंबर, स्टूडेंट के लिए बात कर रहा हूं मैं, केवल स्टूडेंट के लिए ले रहा हूं। आप मेरे को ढंग से सुन लो, आपको एक भी क्वेश्चन में प्रॉब्लम नहीं आएगी dbms के अंदर, मेरी गारंटी है। आए तो मेरे को कॉल जरूर करना, लेकिन आप ढंग से तो सुनो, हर चीज को मैं जो बोल रहा हूँ उसको क्लियर करो। कैंडिडेट की कितनी हो सकती है? सभी है जो यूनिकली आइडेंटिफाई कर दे, जैसे अभी बताया था, ये सभी, ये सभी कैंडिडेट की हो सकती है, क्योंकि इस दुनिया में दो के फोन नंबर सेम नहीं है, वोटर आईडी दो के सेम नहीं, ये इन सबको मिला के क्या कहता है, कैंडिडेट की सेट कहते हैं। इनमें से कोई भी है कैंडिडेट की ले लो, बाकी बच गई अल्टरनेट की हो जाएगी। अच्छा ये नहीं हो तो क्या करें, तो दो को मर्ज करके देखो यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं क्या, क्लियर। अगर दो कैंडिडेट की है तो उनके साथ कितने भी जोड़ दो सब कैंडिडेट की हो जाएंगे, क्लियर, ठीक। ये मैंने समझा दिया। अब यहाँ पर आइए, एक बार बताओ, एक स्टूडेंट के लिए ही अपन लेते हैं, स्टूडेंट के लिए ठीक है, ये स्टूडेंट की एंट्री करूंगा मैं इसमें। Phone number, phone number primary key हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि हो सकता है दो भाई बहन, ये ये फोन नंबर मेरा है और एक अंबिका मैडम का फोन नंबर है ही नहीं, फोन चोरी हो गया, नहीं है, फोन नंबर है ही नहीं। तो बच्चों ये प्राइमरी की हो ही नहीं सकता, क्योंकि ये यूनिकली आइडेंटिफाई तो करेगा फोन नंबर, कैंडिडेट की तो हो सकता है, लेकिन नल नल नहीं होना चाहिए बच्चों। एक बार बताओ, ये अंबिका मैडम है, अगर इनका रोल नंबर मेरे को रिजल्ट आया और इनका रिजल्ट देखना है, और मैं सबको पता है यहाँ पर जब डालता हूँ तो यहाँ पर एक तो रोल नंबर डाला जाता है और एक यहाँ पर मान लीजिए कुछ रोल नंबर डाल दिया, चलो ठीक है, यहाँ पर रिजल्ट आ जाना चाहिए रोल नंबर डालते ही। यही तो करते हो ना बच्चों आप, आपने रोल नंबर डाला, ये लीजिए रोल नंबर मांग रहा है वो, किसी यूनिवर्सिटी का रिजल्ट आया, रोल नंबर डाला, रोल नंबर आ गया। बच्चों रोल नंबर आपका प्राइमरी की है, लेकिन बहुत सारे लोगों ने अपना जो बनाया इंटरफेस बनाया वो क्या बना दिया, यहाँ फोन नंबर ले लिया। क्या ले लिया बच्चों? Phone number. अब किसी बच्चे ने फोन नंबर डाला ही नहीं बच्चों, उसका रिजल्ट शो होगा क्या? नहीं हो सकता। तो फोन नंबर, और ये भी तो हो सकता है दो लोगों के फोन नंबर सेम हो, दो लोगों के फोन नंबर सेम हो। आपकी शर्त क्या थी? यूनिक होना चाहिए और नॉट नल होना चाहिए। तो फोन नंबर को मैं नहीं कह सकता। आधार कार्ड हो सकता है क्या? आधार कार्ड यूनिक तो है, इसलिए कैंडिडेट की तो है, ये भी कैंडिडेट की तो है, क्यों? क्योंकि यूनिक है। लेकिन बच्चों सभी का आधार कार्ड हो ये कोई जरूरी नहीं है, तो आधार कार्ड भी प्राइमरी की नहीं हो सकती किसी भी स्टूडेंट टेबल के लिए। मैं तो बता रहा हूँ, अरे जहां पर आधार कार्ड अलाउ ही है भाई, आधार कार्ड के बिना नौकरी नहीं दी जाएगी, तो फिर वहां तो आधार कार्ड हो सकता है प्राइमरी की। लेकिन मैं तो एक मैं कह रहा हूँ ना, हर संस्था के लिए डिजाइनर को ये बताया जाता है कि मेरे लिए ये डिजाइन कीजिए। तो सोचो ना, मैं स्टूडेंट की बात कर रहा हूँ, स्टूडेंट इस कोचिंग में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए ही आ जाइए। क्या इस कोचिंग में पढ़ने वाले लोगों के सबके फोन नंबर होंगे क्या? मैं इसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन जहां कोई अलाउ है कि आधार कार्ड के बिना कोई काम ही नहीं होगा, तो फिर वहां ऐसी बात करेंगे अपन। क्लियर है क्या मैं क्या कह रहा हूँ? ये संस्था थ्रू संस्था चलता है। यहाँ पर है पैन नंबर स्टूडेंट के लिए, स्टूडेंट वर्ड दिमाग में रखिए। मेरी कोचिंग में प्रत्येक स्टूडेंट का पैन नंबर हो ये कोई जरूरी नहीं। रजिस्ट्रेशन नंबर ये जरूरी है, ये प्राइमरी की हो सकता है। रजिस्ट्रेशन नंबर, कोचिंग में आए हो रजिस्ट्रेशन नंबर जरूरी है, रोल नंबर बिल्कुल जरूरी है। कोचिंग में पढ़ रहे हो तो ये दो प्राइमरी की हो सकती है। कैंडिडेट की तो ये पांचों ही है, क्योंकि फोन नंबर भी अलग हो सकता है, आधार कार्ड भी हो सकता है, पैन नंबर भी हो सकता है, अरे सब यूनिक तो है ही, लेकिन प्राइमरी की तो केवल दो ही हो सकती है, क्योंकि नल नहीं हो सकती कोचिंग में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए।
क्लियर बच्चों? कोचिंग में पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए। वोट डालने वालों की बात करें तो वोटर आईडी प्राइमरी की हो जाएगी। क्लियर है? समझ में आ गया होगा। अगर तुम्हारे ये समझ में आ गया है तो बताइए, मैं फिर आगे बढ़ता हूँ। तो बच्चों अपन यूज कैंडिडेट की को नहीं करके अपन हमेशा क्या करते हैं, प्राइमरी की को यूज करते हैं, क्योंकि सबका रिजल्ट आना भी जरूरी है और सबका यूनिक रिजल्ट आना भी जरूरी है। कैंडिडेट की में एक प्रॉब्लम थी कि जिसका कोई डेटा की एंट्री नहीं है तो उसका रिजल्ट नहीं आ पाता था। कैंडिडेट की नल हो सकती है लेकिन प्राइमरी की नहीं हो सकती। मेरे हिसाब से क्लियर हो गया होगा। अब तक कोई डाउट हो तो बोलिए, ना तो फिर मैं आगे बढ़ रहा हूँ। हाँ जी, ये क्लियर है क्या? रजिस्ट्रेशन नंबर, मैं क्या कह रहा हूँ, हर संस्था के लिए डिजाइनर ये सोचता है क्या लूँ मैं प्राइमरी की, क्या लूँ मैं प्राइमरी की, तब लेता है, मन में आए वैसे नहीं लेता। आप भी सोचा करो थोड़ा, ठीक। नेक्स्ट चलिए, ये फॉरेन की क्या होती है? अब तक मैंने क्या क्या समझा दिया आपको। कैंडिडेट की क्या होती है, कैंडिडेट की का सेट क्या होता है, अल्टरनेट की क्या होती है। कैंडिडेट की बहुत सारी होती है, उनमें से कैंडिडेट की ले लेंगे। Minimum numbers of attributes candidate key होगा, उनको छोड़ने के बाद अल्टरनेट कीज होगी। अल्टरनेट कीज भी कैंडिडेट की ही होती है। अगर ज़्यादा कैंडिडेट की आपके पास सब यूनिकली आइडेंटिफाई कर रहे हैं, केवल एक ही वर्ड देखना यूनिकली आइडेंटिफाई करती है तो कैंडिडेट की है, ना तो नहीं है। नल हो नहीं हो उससे कोई मतलब नहीं है। प्राइमरी की में नल भी नहीं होना चाहिए। टेबल में हमेशा प्राइमरी की लेते हैं। क्लियर? तो टेबल का रिलेशन हमेशा किससे बनता है? प्राइमरी की से। क्लियर? नेक्स्ट, फॉरेन की क्या होती है, ये समझना ये अच्छा है बच्चों और शानदार है, अगर तुम्हारे समझ में आ जाए तो। देखो इधर, ये एक टेबल ये है, एक टेबल ये है, इसकी प्राइमरी की ये है, इसकी प्राइमरी की ये है, ये कोर्स और रोल नंबर, नेम, एड्रेस, ये स्टूडेंट ले लीजिए। दो टेबल बनाई मैंने, एक टेबल ये है, एक टेबल ये है। पूरा देख लो इसको, फिर कल अपन आगे बढ़ेंगे। कल अपन आगे चलेंगे तो आगे बहुत सारी चीज़ें अपन पढ़ने वाले हैं। First N F, second N F, third N F, fourth N F, B C N F वगैरह वगैरह जो भी है, जितने भी एसेसिंग मेथड है वो सारे पढ़ेंगे अपन, इंडेक्सिंग ये ये सब पढ़ेंगे अपन। लेकिन पहले यहाँ पर आ जाइए, फॉरेन की क्या होती है इसको समझने से पहले यहाँ पर आइए। यहाँ दो टेबल है, अब तक एक टेबल चल रही थी, अब दो टेबल है, दोनों टेबल में रिलेशनशिप बनानी है। डिजाइनर ये तय करेगा कि किसको फॉरेन की रखना है। आप बताइए, मैंने कहा एक तो होता है इंटरफेस डिजाइनर, उसको कोई मतलब नहीं, उसको डिजाइनर जो बोलता है वो काम करता है। एक डिजाइनर होता है जो लॉजिकल लोगों का ग्रुप होता है, जो डिजाइन करते हैं हर चीज़ को, ठीक है यार ये ऐसे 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 होना चाहिए, ज़्यादा दिमाग वाले लोग।
तो बच्चों एक टेबल ये बन गई, एक टेबल ये बन गई, ये कोर्स है। कोर्स कौन कौन से चल रहे हैं किसी यूनिवर्सिटी में? सी वन कोर्स है, कोर्स का नाम कोर्स आईडी सी वन है, कोर्स नेम DBMS है, और किसको अलॉट हुआ? रो नंबर एक को। Course number two, course number two networking है, और किसको अलॉट हुआ? कोर्स रो नंबर टू को। ये अलग है, ये अलग है। स्टूडेंट रो नंबर वन टू थ्री है, नेम स्टूडेंट का एबीसी है, एड्रेस ये है, रो नंबर मेरे को पता है, स्टूडेंट के लिए क्या हो गया, आईडी हो गया, और कोर्स के लिए कोर्स आईडी यूनिक हो गई, C one course DBM, C one course और सी टू कोर्स, ये कोर्स आईडी है। ये बच्चों दोनों टेबल के बीच में एक रिलेशनशिप होती है, ईआर मॉडल में कल पढ़ाऊंगा, लेकिन याद रखिए इसको बोलते हैं रेफरेंस्ड टेबल, रेफरेंस्ड टेबल, और इसको बोलता है रेफरेंसिंग टेबल, रेफरेंसिंग टेबल। एक होता है रेफरेंस्ड और एक होता है रेफरेंसिंग टेबल। बच्चों याद रखना इसकी प्राइमरी की है, इसकी प्राइमरी की है। ये जो रेफरेंसिंग टेबल है ये किससे रेफरेंस ले रही है? ये रेफरेंस ले रही है इससे, स्टूडेंट टेबल से। इसकी प्राइमरी की क्या है ये, लेकिन इसकी फॉरेन की ये हो गई। मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। फॉरेन की, फॉरेन की क्या होती है? Referencing table, referencing table, referencing table, referencing table, referencing table, referencing table, referencing table जिस एट्रीब्यूट्स को रेफरेंस के लिए काम में लेती है उसको फॉरेन की कहते हैं। दो तरीके की टेबल होती है, एक रेफरेंस टेबल मेन टेबल और एक बेस टेबल। एक तो मेन टेबल होती है और एक डिपेंडेंट टेबल होती है। ये रेफरेंसिंग टेबल होती है, रेफरेंस टेबल होती है, और ये टेबल, ये टेबल रेफरेंसिंग टेबल जिस एट्रीब्यूट्स को लिंक बनाने के काम में लेती है उसको फॉरेन की कहते हैं। याद रखो इस कोर्स, कोर्स नाम की टेबल या रिलेशन की फॉरेन की क्या है बच्चों? रो नंबर। मेरे हिसाब से अंत क्लियर हो गया होगा। फॉरेन की क्या होती है याद रखना, किसी एक की एक टेबल की प्राइमरी की दूसरे टेबल की फॉरेन की बनाई जा सकती है। याद रखो वो रो नंबर फॉरेन की इसके लिए है, इसके लिए प्राइमरी की ये है, इसके लिए फॉरेन की ये है। रेफरेंसिंग टेबल की फॉरेन की, रेफरेंसिंग टेबल की जो फॉरेन की होती है, रेफरेंसिंग टेबल की जो फॉरेन की होती है वो दी हुई टेबल से रेफरेंस लेती है। मेरे हिसाब से अंत क्लियर हो गया होगा। आप बताइए कोर्स की फॉरेन की ये हो गई, फॉरेन की इधर भी बना सकते हो उधर भी बना सकते हो। याद रखना फॉरेन की दूसरी टेबल की प्राइमरी की ही होती है।
फॉरेन की नल हो सकती है क्या, बताएँगे अभी। यहाँ तक क्लियर है क्या, ये बताइए। रेफरेंस टेबल हो गई, रेफरेंसिंग टेबल हो गई। रेफरेंसिंग टेबल में रो नंबर मैंने डाल दिया, रो नंबर इधर की प्राइमरी की है, प्राइमरी की इधर डाल दी। अब क्वेश्चन ये आता है कि सर फॉरेन की, एक क्वेश्चन पूछा फॉरेन की नल हो सकती है क्या? तो बच्चों फॉरेन की कभी नल नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि वो जैसे ही नल होगी ये भी नल हो जाएगी। बच्चों याद रखना, रेफरेंस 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 मैं आपको समझाऊँगा, लेकिन पहले इसको देखो। फॉरेन की it is attributes और set of attributes that references to primary key of same table और अनदर टेबल। इस सेम टेबल को छोड़ के अपन ये बोल सकते हैं अनदर टेबल। ये अनदर की की क्या होती है? प्राइमरी की होती है जो रेफरेंस देने का काम करती है। अच्छा, फॉरेन की कब सही है? फॉरेन की जब सही है जब टेबल दो हो। फॉरेन की क्या होती है? किसी एक टेबल की प्राइमरी की होती है। फॉरेन की किसमें लिखते हैं? रेफरेंसिंग टेबल में लिखते हैं। फॉरेन की क्या करती है? फॉरेन की उस दूसरी टेबल से लिंक बनवा देती है। क्लियर? मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा। हाँ जी, अब मैं आपको कुछ चीजें बता रहा हूँ और समझने की कोशिश करना, और इंटरेस्टिंग चीज है। अभी तो मैंने डेफिनेशन दी है, लेकिन क्या-क्या हो सकता है और क्या-क्या नहीं हो सकता ये भी समझना। देख लो एक बार इसको पूरा, अगर इसमें कोई डाउट हो तो बोलो। फॉरेन की क्या होती है? किसी दूसरी टेबल की प्राइमरी की क्या होती है। फॉरेन की किसमें लिखी जाती है? रेफरेंसिंग टेबल में लिखी जाती है। फॉरेन की क्या करती है? रेफरेंस देती है। क्लियर? फॉरेन की में और क्या-क्या हो सकता है ये मैं अभी आपको बताऊँगा, लेकिन अभी तक का कंसेप्ट क्लियर हो जाना चाहिए। प्राइमरी की यूनिक होनी चाहिए, नल नहीं होनी चाहिए। कैंडिडेट की केवल यूनिक होनी चाहिए। कैंडिडेट की, कैंडिडेट की के अलावा जो एलिमेंट छूट गए उन सबको क्या कहते हैं? अल्टरनेट की। क्लियर? हाँ जी, चले बच्चों नेक्स्ट। अब अपन आगे बढ़ते हैं। ये रेफरेंस टेबल इसको कहते हैं और रेफरेंसिंग टेबल इसको कहते हैं, और मैं सारी चीजें आपको समझा रहा हूँ। रेफरेंसिंग टेबल समझना अच्छे तरीके से। ये क्या है रेफरेंस टेबल और ये क्या है रेफरेंसिंग टेबल, और ये रेफरेंस ले रही है इससे, और ये इसकी फॉरेन की है। वही एग्जाम्पल मैंने ले लिया।
कितना टाइम बचा सर? छह मिनट बचे हैं बच्चों, लेकिन याद रखना अगर मान लो कनेक्शन कट जाए तो भी नहीं जाना, क्योंकि ये पूरा समझाने के बाद ये लास्ट लेंगे अपन, फिर कर लेंगे, है ना। देखो रेफरेंस टेबल में मैं अगर इंसर्ट करता हूँ, कर दो इंसर्ट, कोई दिक्कत नहीं है। इसमें मैंने इंसर्ट कर दिया, ये लीजिए फोर, यहाँ पर सी और यहाँ पर उदयपुर, कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं यहाँ पर ले लेता हूँ तो कोई दिक्कत नहीं है। याद रखना यहाँ पर होना चाहिए वही यहाँ पर होगा, क्योंकि ये टेबल आप इस टेबल से इसको ढूंढ रहे होते हो। जैसे मान लो मेरे को मेरे को रो नंबर चार के लिए डेटा चाहिए, रो नंबर चार के लिए डेटा चाहिए तो फोर सी उदयपुर ये आ जाएगा, फोर सी उदयपुर। इसमें अगर मैं डेटा जोड़ूं तो जोड़ सकता हूं फोर सी उदयपुर, यानी इंसर्ट में आपको कोई दिक्कत नहीं। लेकिन बच्चों याद रखना, अगर मान लो मैं डिलीट करता हूं और डिलीट मैंने किसको कर दिया, मैंने इसको कर दिया, यहां से डिलीट कर दिया, तो बच्चों ये तो गड़बड़ है। कल वो कोई पूछे आपसे कोर्स आईडी बताओ, कल आपको ये पूछ ले कोर्स आईडी, ये रेफरेंस लेता है ना, तो इसमें पूछ रहा है, ध्यान रखना, कोर्स आईडी सी टू के बारे में बताओ। तो कोर्स आईडी सी टू के बारे में क्या बताएगा वो, सी टू, ये क्या होगा, नेटवर्क, नेटवर्क और रो नंबर टू, जैसे ये लिखेगा ये रेफरेंस यहाँ लेगा, रेफरेंस यहाँ लेगा तो बच्चों यहाँ तो कुछ है ही नहीं, यहाँ कुछ नहीं है तो ये क्या दे देगा, एरर दे देगा। लेकिन बच्चों अगर मान लो इसको भूल जाओ थोड़ी देर के लिए, वापस आ जाइए, मैं क्या बता रहा हूँ, वापस आ जाइए, मैं क्या बता रहा हूँ, वापस आइए। मैं जब ये इंसर्ट कर रहा था, आप तो यहाँ ढूंढ रहे हो ना बच्चों, क्योंकि रेफरेंसिंग टेबल तो ये आपकी, ये रेफरेंस टेबल है, इसमें मैं कोई चेंज करना चाह रहा हूँ, मान लो कोर्स आईडी सी वन है, यहाँ मैंने कितना भी चेंज किया, क्या मेरे को सी वन का भी पता चल जाएगा और सी टू का भी पता चल जाएगा। इसलिए आप रेफरेंस टेबल के अंदर ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। रेफरेंस टेबल के अंदर आप ऐड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन रेफरेंस टेबल में अगर आपने डिलीट कर किया और यही डिलीट कर दिया तो बच्चों सी टू की पूरी इंफॉर्मेशन नहीं आएगी। इसका मतलब आप डिलीट नहीं कर सकते, डिलीट वायलेशन पैदा कर देगा। ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। रेफरेंस टेबल में डिलीट करने से क्या होगा, रेफरेंस टेबल में मान लो वही डिलीट हो गया जो इधर दे रखा था, तो बच्चों फिर पूरी इंफॉर्मेशन नहीं आएगी, इसको वायलेशन कहते हैं। क्लियर? अगर मान लो इसमें अपडेट करता हूं, अपडेट इसमें मान लो मैंने यहाँ अपडेट कर दिया, ट्वेंटी कर दिया, तो बच्चों एक बार बताइए ट्वेंटी, जब मैं सी टू की इंफॉर्मेशन मांगूंगा, सी टू तो टू है, टू है ही नहीं, इसका मतलब आप अपडेट भी नहीं कर सकते। रेफरेंस टेबल में आप इंसर्ट तो कर सकते हो ना, तो डिलीट कर सकते हो ना अपडेट कर सकते हो।
याद रखिए मैंने क्या वर्ड बोले, क्योंकि आप यहाँ डेटा देख रहे हो, सी वन का डेटा देख रहे हो, ठीक है, सी वन का डेटा देख रहे हो, अगर ये मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला अपडेट कर दिया, इसको अपडेट कर दिया तो दिक्कत हो जाएगी बच्चों। हाँ, दूसरे को अपडेट करेंगे तो नहीं होगा, या तो दिक्कत होगी या नहीं होगी, कुछ कंफर्म नहीं है, इसको बोलते हैं वॉयलेशन। रेफरेंस टेबल में आप क्या कर सकते हो, ध्यान रखना, माइंड को एक्टिव रखना। रेफरेंस टेबल में आप कॉलम जोड़, ये रो जोड़ सकते हो, टपल जोड़ सकते हो, क्योंकि जब आप डेटा उठाते हो यहाँ से डेटा, रेफरेंसिंग टेबल ये है, आपको ढूंढना यहीं पर है। अगर मान लो आप सी वन के लिए डेटा पूछ रहे हो तो सी वन के लिए dbms आ जाएगा, ये वन आ जाएगा, और वन आएगा तो ए और दिल्ली आ जाएगा, ये लो कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अपडेट कर दिया सी टू नेटवर्क आ जाएगा, सी टू के लिए ढूंढोगे तो टू आएगा, टू यहाँ ही नहीं, एरर दे देगा। बच्चों मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा, क्योंकि रेफरेंसिंग की है, जैसे ही टू पे पहुंचेगा ये रेफरेंस करके यहाँ भेज देगा, और जब डेटा नहीं मिलेगा तो एरर दे देगा। क्यों? क्योंकि क्यों मैंने समझाने की कोशिश की, क्यों एरर दे देगा, क्योंकि ये प्राइमरी की है और प्राइमरी की आपने नल घोषित कर दी, टू नाम की कोई चीज ही नहीं है जो आपने गड़बड़ कर दी। क्लियर? ये क्लियर है तो बताइए। रेफरेंस टेबल में आप इंसर्ट कर सकते हो, डिलीट नहीं कर सकते। रेफरेंसिंग टेबल का डेटा आपको ढूंढना होता है, रेफरेंसिंग टेबल का डेटा आपको ढूंढना होता है। क्वेश्चन क्या क्या आ सकता है रेफरेंस टेबल में, रेफरेंस टेबल में क्या कर सकते हो, रेफरेंस टेबल में आप ऐड कर सकते हो, टपल को ऐड कर सकते हो, इंसर्ट कर सकते हो, डिलीट कर दोगे तो भी दिक्कत आएगी, अपडेट करोगे तो भी दिक्कत आएगी। ये तीन वर्ड और चलते हैं, इनको भी समझ लो। ऑन डिलीट कैस्केड, डिलीट तो कर दो, लेकिन कैस्केड, ऑन डिलीट कैस्केड जब करते हो ना एसक्यूएल में, तो यहाँ से डिलीट होते ही वो का वो यहाँ से भी डिलीट हो जाता है। लेकिन बच्चों तो इन्फॉर्मेशन को लॉस कर रहा है भाई। कैस्केड का मतलब होता है यहाँ से डिलीट करते ही वो अपने आप वहां से भी डिलीट हो जाता है। जैसे मान लो टू, इस टू को मैं डिलीट कर रहा हूँ, ऑन डिलीट कैस्केड का क्या मतलब है, मान लो मैंने रेफरेंस टेबल में से इसको क्लियर किया तो टू को अपने आप ही यहाँ से कैंसिल हो जाता है। कहने का मतलब दोनों टेबल से कैंसिल करने को कैस्केड कहते हैं, ऑन डिलीट कैस्केड। लेकिन वो तो एरर है। आप बताओ ये सही किया है गलत किया, गलत किया आपने वहां से क्यों हटा दिया? अच्छा एक बार बताइए, on delete set null, set null, on delete set null, समझ में आ गया होगा। अगर मैं इसको नल कर दूं, इसको नल कर दूं यहाँ पर, क्लियर बच्चों, तो ये भी तो भी ये गड़बड़ है, क्योंकि ये तो प्राइमरी की का ही कंसेप्ट को खत्म कर रहा है। On delete no action, on delete no action मतलब आप कोई एक्शन ले ही नहीं रहे। कहने का मतलब ये हो गया डिलीट करने के तीन चार तरीके हैं, लेकिन आप तो ये याद रखो आपके ऊपर क्वेश्चन ये आएगा कि ये वायलेशन है या नहीं है, तो डिलीट करना एक वायलेशन। चलो अब रेफरेंसिंग टेबल की तरफ भी देख लेते हैं।
रेफरेंसिंग टेबल, मान लो मैं अगर यहाँ सी थ्री लिख दूं, सी थ्री वही कर रहा हूं मैं, क्या इंसर्ट कर रहा हूं, सी थ्री कोर्स का नाम लिख दिया मैंने सी, और रोल नंबर मैंने कर दिया तीन। मैंने इधर इंसर्ट किया बच्चों तो तीन रोल नंबर अभी कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर मैं यहाँ थर्टी कर दूं तो थर्टी है ही नहीं, फिर एरर आ जाएगी। तो रेफरेंसिंग की तरफ आप इंसर्ट नहीं कर सकते, रेफरेंसिंग की तरफ आप इंसर्ट नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि थर्टी पे ये भेजेगा, थर्टी है ही नहीं, तो एरर आ जाएगी, वॉयलेशन हो जाएगा। अगर मान लो मैं इधर डिलीट कर दूं, डिलीट कर दूं, डिलीट कर दूं, इधर अगर डिलीट कर दूं, समझना, तो डिलीट अगर मान लो मैं सी टू को कर देता हूं थोड़ी देर के लिए, ये तो था ही नहीं अपने पास, अरे बच्चों ये तो था ही नहीं अपने पास। अगर मैं सी टू को ही डिलीट कर दूं थोड़ी देर के लिए तो कोई दिक्कत नहीं, सी वन के लिए जाएगा, बस सी वन के लिए चला जाएगा, तो ये कोई वायलेशन प्रोड्यूस नहीं करेगा, डिलीट हो सकता है। और अपडेट कर दूं बच्चों तो अपडेट नहीं कर सकता, याद रखना। अपडेट क्यों नहीं कर सकता सबको पता है। अब अगर यहाँ दस कर दूं तो बच्चों फिर यहाँ दस नंबर कोई है ही नहीं, तो अपडेट भी वायलेशन पैदा करेगा। क्लियर बच्चों, याद रखना फॉरेन की में से क्वेश्चन बनता है। एक रेफरेंस टेबल होती है, एक रेफरेंसिंग टेबल होती है। रेफरेंसिंग टेबल के डेटा को निकालना होता है, रेफरेंसिंग रेफरेंस्ड के ऊपर लेके जाती है। जब आप इसका कोई डेटा डालते हो कि सी वन कोर्स के बारे में बताइए, पूरी इंफॉर्मेशन दीजिए, तो सी वन पे वन पे पहुंचते ही रेफरेंस होके यहाँ पहुंच जाएगा और इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। अगर मिल गई तो ठीक है, नहीं मिली तो वायलेशन। क्लियर? अब तक मैंने जो पढ़ाया उसमें कोई दिक्कत हो तो बोलिए। डेटा कहाँ देखा जाता है? रेफरेंसिंग टेबल में देखा जाता है। याद रखना लॉगिन आईडी पासवर्ड जब बनाते हैं अपन तो लॉगिन आईडी हमेशा रेफरेंसिंग टेबल का बनता है। क्लियर? तो सी वन जैसे ही डालते हो तो सी वन पूरा आ जाता है। क्लियर है? और किस तरीके से लिंक है वो समझ में आ जाना चाहिए। हाँ जी, आप बता दीजिए आज जो मैंने पढ़ा है वो क्लियर है क्या? चार चैप्टर मैंने पूरा समझा दिया। हाँ, अगर इधर आप जोड़ देते हो कुछ भी तो कोई दिक्कत नहीं, भाई रेफरेंस ही तो नहीं मिलेगा ना उसको, तो कोई दिक्कत नहीं, अपन को तो दोनों चाहिए तो मिल जाएगा। अगर इधर डिलीट कर देते हो और वही डिलीट कर देते हो जो इधर से लिंक है तो दिक्कत आ जाएगी। क्लियर? इधर दिक्कत आ जाएगी। अगर मान लो इधर मॉडिफाई कर देते हो और उसी को मॉडिफाई कर देते हो जो इधर लिंक है तो भी दिक्कत आ जाएगी। हाँ, अगर इधर जोड़ देते हो और आप इधर जाना चाह रहे हो, इधर है ही नहीं, तो फिर क्या इंफॉर्मेशन देगा। हाँ, अगर आप डिलीट कर देते हो तो बचाइए, तो ये तो ऑलरेडी है, डिलीट में इधर में इधर प्रॉब्लम नहीं आती। याद रखना, ऐसे रटना होता है ऐसे रट लेना। इधर डिलीट में प्रॉब्लम नहीं आती, इधर डिलीट में प्रॉब्लम नहीं आती, इधर इंसर्ट में प्रॉब्लम नहीं आती, इधर इंसर्ट में प्रॉब्लम नहीं आती, इधर डिलीट में प्रॉब्लम नहीं आती। ऐसे भी याद करना चाहो तो ऐसे याद कर लेना। बाकी मैंने पूरा कंसेप्ट समझा दिया किस तरीके से चलता। हाँ जी बच्चों, कमेंट कर दीजिए। आज मैंने पांच चैप्टर समझाया आपको dbms के। कर लूंगा मैं normal forms. Bhavya Sharma, all clear, all clear, clear sir. दो दो बार देखना वीडियो को, कितनी बार? दो बार। नितेश, कल भी दो घंटे, बिल्कुल दो घंटे ही होगी। यस सर, कुछ है ही नहीं DBMS में, ओएस में, नेटवर्किंग में कुछ तो है ही नहीं बच्चों, क्या करें। थ्योरी है, कोई दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, सुनना है। दो बार वीडियो देखो, वीडियो आपके पास है ही। नितेश परमार, हाँ जी, ओके सर, ठीक है ठीक है। इस वीडियो को दो बार जरूर देखिए, अपने आप क्लियर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, थैंक्स।